तो आपके पेटा क्या होता है जब आप मैस में देहेंगे तो मैस में जब भी कोई कि मैस में हम जब भी कोई operation study करते हैं operation biology वाला operation यहां चीरफाड़ वाला नहीं operation माने कुछ भी process study करते है तो वो हमेशा two-way process होती है इसको example से समझे जैसे मैंने कहा मैंने कहा कि मुझे two को four बनाना है मैंने कहा मेरे पास number है two, two को four बनाना है तो आपने कहा हम एक function कर देंगे जिसमें two की power two लगा देंगे तो वो कितना हो जाएगा four ठीक है तो ये जो आपने function बनाया जो आपने x की power two कर दिया इस function का नाम हो क्या बेटा square function आपने बोल रहा है कि हम क्या कर रहे हैं हम square कर रहे हैं तो आप ये भी कह सकते हैं कि two को अगर आप square कर देंगे तो क्या बन जाएगा two to four बन गया अब मेरा four वापस मुझे two चाहिए है ना तो हम कहेंगे don't worry कोई बात नहीं चिंता वाली हम कहेंगे कि हम एक function डिजाइन कर देंगे square root मतलब square और square root inverse function हो जाएगे तो अगर two का square four है तो four का square root वापस आपको क्या देदेगा two ठीक है x is y then there is a function square root whose square root will give you x this is the basic concept in mathematics ठीक है ये छोटी classes देभी हो रहा था जैसे आपने कहा कि sir हमने five मैं three plus करके eight बना दिया अब आपने कहा कि sir मेर को तो मेरा eight वापस चाहिए तो आपने कहा कि five मैं plus three कर दिया तो क्या बन गया eight तो हमने कहा तुमको तुम्हारा five वापस चाहिए तो क्या कर लो minus तो ये function क्या हो गया addition का और ये function क्या हो गया subtraction का तो आपको ये समझना है बेटा कि match में जो भी functions आएंगे match में जो भी चीज़ है आप पड़ोगे वो dual way चलेंगी एक और example से समझते हैं चलो आपने trigonometric function की बाद आई ठीक है हमने trigonometric function की बाद करी मेरे पास माले जे 30 था डिगरी में आपने कहा मुझे 30 को half बनाना है तो हमने कहा ठीक है भाई function लगा दो कौन सा sine का function तो आप लोग कैसे लिखते हो sine 30 degree equals to 1 by 2 ठीक है अब आपने कहा कि भाई 30 तो 1 by 2 बन गया अब मेरे को मेरा 1 by 2 वापस 30 चाहिए तो हमने कहा ऐसा भाईया एक function मना देते हैं inverse of sine यानि कि sine inverse तो आप कहोगे कि sine inverse 1 by 2 is 30 ठीक है अब आप ध्यान से समझो यहाँ पे बिटा बहुत ध्यान देना क्योंकि मैंने आपको पहली क्लास में बतायता है न एक point आता है क्लास में जहाँ पे disruption आता है आपकी और मेरी connectivity जहां से खतम हो सकती है ठीक है तो यहाँ पर थोड़ा सा अब मैं चीजों को क्योंकि analyze करके आपको समझा रहा हूं तो अगर आपको cube root 64 नहीं भी आता है तो आप क्या सोचिए कि किसका cube 出去 64 होता होगा क्योंकि जिसका cube चिजों 64 तो वही cube root 64 का answer होता होगा यानि कि आपको dual जोचने की जर्यती नहीं है cube और cube root अगर आपको cube होता होगा तो आपने का 4 का cube होता होगा तो यह answer आपका कितना आ जाएगा यह answer आपका 4 आ जाएगा तेके ना यानि कि अब मैं आपसे पूछता हूँ एक question sine inverse 1 by root 2 की value कितनी होगी बताइए sine inverse 1 by root 2 की value कितनी होगी फटाफट बताइए good तो कैसे बताया हमने मुझे नहीं पता यह inverse function क्या होता है as a need student मुझे आप समझी कि आप need के student है आपको basic mathematics बहुत ज़्यादा high five नहीं आती है तो मैंने क्या किया मैंने यह सोचा कि मुझे नहीं आता sine inverse 1 by root 2 कितना होगा लेकिन मैंने क्या सोचा कि कौन सा sine theta कौन सा sine theta 1 by root 2 होता होगा यह तो सोच कि हमने निकाला तो हमने को लगा कि अच्छा भी है sine 45 sine 45 1 by root 2 होता है तो sine inverse 1 by 2 कितना होता होगा 45 degree तो इस तरह से हर जगा पर आपको क्या मिलेगा inverse function तिक है वीटा अब अगर मैं आपसे पूछूँ अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि हम यह निकालते हैं देखो ध्यान से देखो वीटा sine of sine inverse sorry sine inverse of sine 45 degree यह मैंने कुछ आपसे कि sine inverse of sine 45 degree कितना होगा तो कैसे निकालेंगे देखो हम लोग क्या कर लेंगे दो प्रोसेस हैं या तो आप इसको लिखो sine inverse sine 45 कितना होगा 1 by root 2 और sine inverse 1 by root 2 कितना होगा 45 degree ठीक है यह एक तरीका होगा वीटा या दूसरा तरीका एक और है हमारे पास हम क्या कर सकते हैं यहां पर हम यह imagine कर लेते हैं कि sine inverse और जो sine है इस टू फंक्शन्स आ inverse फंक्शन तो इनका जो multiplication होगा यानि जब भी यह दो फंक्शन एक साथ आ जाएंगे एक जेगा पर तो यह एक दूसरे को मार के खतम कर देंगे आपके पास कुछ नहीं बचेगा 1 बचेगा समझ गए जस्त आपके समझने के लिए मतलग आप यह सोच सकते हैं कि sine और sine inverse जैसे ही आए तो यह sine inverse और sine function आपस में खतम हो गए और एक ही line में answer क्या नहीं देख सकते थे आप 45 degree ठीक है तो इस technique से अब अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि anti-log आप देखें log anti-log मुझे कुछ नहीं आता भी मुझे नहीं पता log क्या होता है मुझे नहीं पता है anti-log क्या होगा मुझे बसे बताएगा कि log और anti-log inverse function होता है तो आप कहेंगे anti-log और log खटन करतेंगे और simply answer कितना आजाएगा 33 ठीक है तो now in the same way integration क्या है बेटा in the same way integration is inverse process of differentiation ठीक है मतलब अगर कोई एक function हमारे पास है x जिसका differentiation करने पर function बन जाता है gx ठीक है तो gx का integration कर देंगे तो क्या मिल जाएगा fx ठीक है इसको example से समझ लेते हैं बहुत ध्यान से देखना बेटा क्योंकि है तो बहुत बेसिक चीज बट मैं बता रहा हूँ आप पूरा दो साल सिर्फ इसलिए परिशान रहोगे नहीं तो integration में कहां क्या हो रहा है अभी हमने बूला कि सुपोज x-squared का differentiation होता है मान लो 2x x-squared का differentiation 2x होता है तो 2x का integration कितना होगा x-squared अगर x-square का differentiation 2x होता है तो 2x का integration कितना होगा x-square ठीक है यानि जैसे हमने बुला था ना अगर 3 का square is 9 तो square root of 9 is 3 यानि जैसे square और square root function inverse function थे उसी तरीके से differentiation और integration क्या है inverse function तो point number 1 ये सबको clear हो जाना चाहिए कि differentiation क्या है बेटा differentiation is the inverse process of integration is the inverse process of differentiation या अगर आपने integration पहले पढ़ा है तो आपके सब्सक्राइब differentiation is the reverse process of integration अब हम क्या करेंगे ये जो हम language में बात कर रहे हैं इसको हम language change करके mathematical language कर देंगे चलो एक चीज बताओ मेरको तुम लोग अगर मैं बूलू mathematics क्या है what is mathematics do you know mathematics is language mathematics is language language क्या होती है किसी भी चीज को describe करने का तरीका है ना तो mathematics में क्या होता है जैसे आपने बोला कि हमको 2 प्लस 2 प्लस 2 प्लस 2 करना था तो देखो कितनी बार 2 लिखना पड़ा 4 ताइम्स तो हमने एक नई language बना दी एक नया symbol बना दिया हमने का इसे 4 बार 2 नहीं लिखेंगे इसे 2 cross कहलो या into कहलो या multiplication कहलो तो ये एक नई language होगे 2 प्लस 2 प्लस 2 को क्या बोलना है 2 into 4 बोलना है समझके तो अब हम क्या करेंगे जो हमने पड़ा उसको एक mathematical language में दिखने की कोशिश करते हैं suppose there is a function fx कुछ भी हो सकता है last class में बताया था हमने this can be x square this can be log x this can be sin log x square simple function से लेके complicated तक कुछ भी हो सकता है and we are saying differential coefficient of fx is suppose gx क्यानि suppose हम कह रहे हैं d upon dx of x square कितना होता है विच्चे 2x ठीक है तो अब हम d को यहाँ ले लेते हैं और fx और gx dx को यहाँ कर दो ठीक है ओके और अब हम एक function ले आते हैं अपना symbol integration वाला जैसे differentiation ठीक है ना differentiation का symbol क्या है d तो ऐसे ही integration का symbol क्या होगा यह actually यह क्या है बेटा यह है s यह जो लिखा जाता है यह s जैसा लिखता है हालांकि medical के बच्चे को यह s कम और इस तरह से एक साप जैसा कोबरा जैसा ज्यादा दिखेगा है ना integration माने साप भी कह सकते हो s से साप है ना बट यह actually summation है integration का जो मतलब होता है वो क्या होता है वो होता है summation तो आप कुछ भी समझ सकते हो integration माने s s से summation या s से साप ठीक है तो हमने क्या किया यह integrate कर दिया gx को अब क्योंकि differentiation और integration मैंने बोला कैसे function है यह inverse function है तो जैसे sine inverse जैसे sine inverse और sine आके कुछ भी यहाँ पे कर दो x तो यह cancel करके सिर्फ क्यार है जाता था x वैसे ही जब यह integration और differentiation आ जाएंगे तो सिर्फ क्यार है जाएगा fx और आपको क्या मिल जाएगा कि integration of gx dx बराबर fx ठीक है clear तो अब इसको one short में लिखते हैं देखो यहाँ पे लिख लेते हैं d upon dx of fx is gx this implies integration of gx dx is fx यानि कि अगर अगर d upon dx of x square is 2x then integration of 2x dx is x square this is the meaning of integration अगर x square का differentiation 2x है तो 2x dx का integration कितना हो जाएगा x square this is the story of differentiation and integration ठीक है अब हमको क्या करना है इस basic सी theory को यह जो हमारी basic सी definition है इस basic सी definition को थोड़ा सा advanced level तक ले जाना है जहाँ पर कि हम integration से related concept सीख से ठीक है तो अब देखो integration का यह तो हो गया यह था पहला पार्ट this was first thing और यह क्या थी यह हमने देखा just integration ठीक है सकते हैं हमने mathematical definition देखी है यह हमने क्या देख ली integration की एक बस हमने क्या देखी mathematical definition ठीक है बटा अब हम क्या समझने की कोशिश करते हैं अब हम integration का physical meaning समझने की कोशिश करते हैं this is the most important part अब हम क्या करेंगे अब हम समझने की कोशिश करेंगे the physical meaning of integration वैसे भी आज की class का topic का heading जो headline है heading मैंने क्या डाली हुई है integration basic introduction ठीक है ना एक दम आपको integration को समझ लेना है integration हमारा दुश्मन नहीं है integration को design किया गया है बेटा हमारी मदब के लिए ठीक है तो सबसे पहले बाप ऐसे समझो कि मेरे पास एक event होता है इस event में एक कोई object है और वो motion start करती है और चलती जाती है ठीक है कुल मिला के delta x distance cover करती है कितने time में delta t time ठीक है अब ये जो मैं event को study कर रहा हूँ कि delta t time माने suppose it delta t time कितना है this is 1 r तो ये 1 r क्या गिना जाएगा लेका this will be considered as finite interval तो यहाँ पर जो आप event को study कर रहा है event को study कर रहा है इस पर finite time interval पर और अब हम आपको क्या बोलते है मैं कहता हूँ कि नहीं मुझे event को बहुत ही छोटे छोटे intervals पर study करना है यानि कि अगर आप से किसी ने speed पूछी तो आपने यहाँ पर average speed निकाल के दे दी delta x upon delta t बट अब क्या हो रहा है अब हमसे बोला कि average नहीं हमसे किसी particular point point पे पूछा इस point पे हमसे पूछा तो differentiation का use ही हमने इसलिए किया था कि अगर हमारे पास कोई बड़ी story है तो इस बड़ी story को हम लोग छोटे time frame पर divide कर देंगे और यहाँ से जो हमारा time interval होगा वो tending to zero हो जाएगा तो अब फिर से हम speed निकालेंगे average लेकिन अब क्योंकि यह average speed छोटे time interval पर निकाली है तो इसी को आप क्या कह सकते हो instantaneous speed जो कि अभी भी क्या है delta x upon delta t delta t tending to zero जिसे आपने क्या लिखा था dx upon dt यह था differentiation यानि differentiation में क्या होता है आपको एक बड़ी story को आपको एक बड़ी story को study करना होता है parts you have to study a larger story in smaller smaller parts ठीक है अब हम देखते हैं बेटा just एक दूसरा event दूसरे event में क्या हो रहा है कि आपको बोला जा रहा है कि एक particle इतना चला एक particle इतना चला इतना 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 छोटा छोटा चलता जा रहा है यहां पर भी डाल दे रहा है इस तरह से यह सब क्या है यह अब इस बार क्या है इस बार आपको कहानी का पूरा हिस्सा नहीं बताया जा रहा है आपको कहानी तुकडों में दी जा रही आप से करा है इतना चला इतना चला इतना चला और आप से पूछ रहा है तोटल कितना चला तोटल डिस्टेंस कितने चला ठीक है तो इस बाद suppose एक पार्टिकल चल रहा था कितने स्पीड से V1 से स्टार्ट किया थोड़ी दिर बाद उसकी स्पीड हो जाती है V2, थोड़ी दिर बाद हो जाती है T2, T3, T4, T5 इस तरह से तो basically ये distance हमको दे रखिया है फिर हमको बोल रखा है ये distance दे रखिया है तो आप से बोलेगा तोटल डिस्टेंस कितनी चला तो आप कर सकते हैं क्या इसको x1 कर लीजे ये हो गया x1 इसको कर लीजे x2 x3, x4 x5, तो total distance कितनी हो गई? x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x5 अगर और होते हैं, तो और कर लेते हैं x1 को क्या लिखते है? v1, t1 v2, t2 बलकि इसको delta लिख लिख लिजए, क्योंकि time interval है plus v3 delta t3 plus v4, delta t4 and so on यही लिखते हैं, अगर n तक होता, तो आप n तक चले जाते हैं, है कि नहीं? तो अब total distance निकालने के लिए सबसे पहली बात, अगर मैं आपको बोलू, कि total distance कितनी होई? तो आप बोलोगे total distance हो गई v1 delta t1 plus v2 delta t2 and dot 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 suppose आपको nth interval तक दे रखा होता तो आप यह लिए, फिर हमने बोला mathematics language है, इतना बड़ा हम नहीं लिखना चाहते हैं, इतना बड़ा नहीं लिखना चाहते हैं, तो हमने क्या किया? हमने एक symbol बना दिया sigma vi delta ti और i equals to 1, 2, i equals to n, यह जो sigma symbol है this represent sum odd, तो यह इसका sum हो गया, यानि v1, t1, v2, t2, v3, t3 का यह sum हो, ठीक है, ओके, बड़, अब अगर हमारे time interval 0 को approach करते जाएं और हमारा जो n है, वो infinity को approach करता जाएं तो आप इसको क्या लिखते हैं, sigma vi delta ti i, और i equals to 1 to i equals to infinity, और साथ में condition आप एक लगा लेते की delta t is tending to 0 तो अगर यह condition हो जाती है तो इसी summation का sign beta हम बदल देंगे और इसको sigma से s कर देंगे और यह क्या हो जाएगा v dt, क्योंकि delta t tending to 0 का बार क्या लिख सकते हो delta t tending to 0 को क्या लिख सकते हो dt, तो यही sum यानि की, जब आपको sum करना होगा कहां तक जब आपको series में infinite terms होने लगेंगे और आपको जोड़ना होगा तो उसके लिए हम sigma की जगा क्या कर देंगे integration का sign यानि की s का sign अब फिर यहाँ पर दो problem है, कैसे वापस इस question कराते हैं और मैं कहता हूँ कि यह particle इस तरह से चलता जा रहा है यानि एक particle की speed इस तरह से vary कर रही है 5 meter per second एक particle constant speed से चला, धहान से सुनिए question को धहान से सुनिए बिटा a particle is moving with constant speed V is equal to 5 meter per second find the distance traveled by the particle a particle is moving with constant speed 5 meter per second along a straight line आपसे मैंने question पुछा find distance traveled by the particle यह आपको बताना है क्या जवाब देंगे हाँ बेटा फिर से समझा रहा है उसी चीज़ को समझा रहा है ठीक है न मेरा question है a particle, पहले मुझे सवाल का जवाब दो a particle is moving a particle is moving with 5 meter per second in a straight line find the distance traveled by the particle क्या जवाब दोगे नीतू एकदम बेटा एकदम need के level की हैं बात कर रहा है particle is moving with 5 meter per second along a straight line हाँ श्री राम एकदम सही आप कहोगे सर ये चलता रहेगा ऐसे तो अगर ये lifetime चलता रहेगा अगर ये lifetime चलता रहेगा तब तो ये infinite distance travel कर लेगा तो आप हमको boundaries बताईए time की the question is आप हमको boundaries बताईए time की कि कितने time से initial से एक हमको limit दीजिए कि सर जीरो टू फाइफ सेकेंड में कितना चलेगा एकदम सही हाँ सिया हाँ सिया देखो विटा मैंने तो टी भी नहीं बोला ना बस मैंने तो ऐसे बोला हवा मैं find the distance traveled by the particle तो वही तो बात अगी आपने 5T बोला मतलब time जरूरी है 25 कैसे बोल दिया विटा five meter per second से कोई चल वहाँ five into t but time तो जब मैंने time दिया इसका मतलब मेरा question क्या होना चाहिए था find the distance traveled by the particle in time t यह question होना चाहिए था ना तो यह तो मैं खा गया था कहने का मतलब यह कि अगर particle चलता रहेगा चलता रहेगा lifetime चलता रहेगा तो infinite distance travel कर लेगा तो what I need is the exact boundaries of time मुझे बताना पड़ेगा distance traveled by the particle from 0 to 2 second distance traveled particle in the fifth second fifth second का मतलब तो समझते होना 4 to 5 second distance traveled by the particle from 10 to 15 seconds ठीक है तो what I need I need a time interval और I need a bound तो इस तरह का जो integration आप करेंगे इस तरह के integration में आप सम को कर रहे हैं लेकिन आप कहां से कहां तक सम कर रहे हैं this is not mentioned तो this is called as indefinite integration इसका कुछ अता पता ही नहीं है वही एक particle V speed से चल रहा था ठीक है ना suppose variable speed दे दी देखिए question समझे है question क्या है अब particle की speed आपको दे दी 5 meter per second ठेके ना और यह चलता जा रहा है तो अगर आप dt dt interval ले लेंगे तो इस interval में कितना चलेगा 5 dt फिर अगले interval में कितना चलेगा 5 dt फिर अगले interval में कितना चलेगा 5 dt फिर अगले interval में कितना चलेगा 5 dt ऐसे आप कब तक जोडते रहेंगे mention ही नही V2 V3 सब यहां पर same है परना exactly आप क्या कर रहे है exactly आप यही तो कर रहे है V1 into delta T plus V2 into delta T plus V3 into delta T इस तरह से आप add करते जा रहे हैं तो अगर आप इस तरह से add करेंगे तो आपके पास कोई boundaries ही नहीं है तो यह integration क्या कहलाएगा यह integration कहलाएगा indefinite integration और practical purpose में देखेंगे तो practically यह हमारे लिए कम useful है बट यह basic है यहीं से देखो जो भी निकलेगा निकलेगा यहीं से बट practically इसका use हम कम करेंगे क्योंकि इससे कोई भी result नहीं निकल सेथा इससे result नहीं आएगा यह कोई भी चीज clear cut हमको नहीं बता रहा है कि इसका answer क्या आने वाला है लेकिन अब मैं आपसे कहता हूँ कि इसी problem में बेटा इस problem में मुझे t is equal to 0 से t is equal to 5 second तक का t is equal to 0 से t equals to 5 second तक की distance है यह तो इसी को मैं कैसे लिख लूँगा delta x बराबर integration of v dt t is equal to 0 to t is equal to 5 तो यह जो मैं लिखा नीचे और उपर तो यह ऑर लिमेट भी लिमेट तक की Ding त Okay यह नीचे लिखा जो नीचे लिखा है लिमेट IS और यह लिमेट उपर वाला अपर लिमेट यह उपर वाला अपर तक का जरूरी नहीं कि यहां पर t is equal to 0 हो आपसे यह भी पूछ सकता था कि भाई t is equal to 1 से t is equal to 4 तक कितनी distance cover करेगा तो this is lower limit, this is upper limit, ठीक है और जब हम इस तरह से integration करेंगे तो यह वाला integration कहलाएगा definite integration ठीक है तो अब हमने summary करते हैं हमने अब तक दो चीज़ सीख ली बेटा ठीक है अब तक हमने दो चीज़ सीख ली शिवानी शर्मा last के 5 मिट में बात करेंगे ठीक है बेटा, जरूर बात करेंगे ठीक है, meet postpone होगा नहीं होगा शिवानी last के 5 मिट में बेटा, फिर बात करते हैं ना, ठीक, ओके तो summary यह है, integration को हमने अब दो तरह से देख लिया पहला, the inverse process of differentiation यानि की d upon dx of fx अगर gx है तो integration of gx dx will be fx दूसरा हमने देख लिया, integration का मतला addition addition of small parts to get a large और bigger picture ठीक हो क्या, और यहां पर हमने देखा कि जो integration है mathematically हमारे पास दो तरह के forms आएंगे indefinite और definite, no doubt, अगर हमारे पास कोई problem होगी जैसा हमारे पास physics में problems आती हैं, तो physics की problem में क्योंकि मेरे को solution देना होगा, तो जो भी एक particular answer है answer सिर्फ और सिर्फ किस की मरत से आएगा, answer सिर्फ और सिर्फ definite integration की मरत से आएगा ठीक है, दो चीज हो गए, और third part होगा, third part होगा, जैसे differentiation में आपने देखा था, geometrical interpretation, याद है न, किसी को याद है पेटा, d upon dx का geometrical interpretation last class में में देखा था, slope, तो वैसे ये third part हमको देखना होगा, integration का geometrical interpretation, जब ये तीनों चीज़ें आप समझ चाहेंगे, तो integration से फिर आपका जो डर है, वो काफी हद तक कम हो जाएगा, ठीक है, बट, geometrical वाले पार्ट पे अभी हम आप देहें थोड़ी देखना है, ठीक है, अब देखो, अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम कुछ important derivations पर आते हैं, ठीक है, simple देखो, अगर, d upon dx of sin x is cos x, then, integration of cos x dx will be sin x, यह हमने कैसे निकाला, यह हमने basic definition से बता दिया, यही मैंने आपको गोला था, अगर किसी function a का differentiation b है, तो b का integration क्या होगा, a होगा, ठीक है, अब इसको याद कर लोगे बेटा, तो यह बन जाएगा integration का formula, ठीक है, अब इसी तरह से, अगर, d upon dx of cos x is minus sin x, तो आप बोलेंगे, या इसको यह भी कह सकते हो, आप इसको यह भी बोल सकते हो, d upon dx of minus cos x will be sin x, अगर cos x का differentiation sin x है, तो minus cos x का differentiation क्या हो जाएगा, sin x है ना, तो आप कहो के, sin x dx का integration क्या हो जाएगा, cos x, इसी तरह से, अगर, d upon dx of log e base x is 1 by x, तो इसका मतलब यह हुआ, integration of 1 by x dx will be log e base x, clear बिटाए है हैं थे, simple, अगर sin x का differentiation cos x है तो cos x का integration sin x, अगर minus cos x का differentiation sin x है तो sin x का integration will be minus cos x, अगर log x का differentiation 1 by x है, हाँ, एकदम साही, मुभाहिला नक्वी है ना, minus cos x, वही मैं चेक कर रहा था, ठीक है, सब मुंडी हिलाते हैं, ऐसे से करके, कि कोई हाँ, एकदम साही बिटा, अरुन, कभी-कभी चेक करना होता है ना, कि बस, खोल के सब लोग अपना अपना टीवी देख रहे हैं, कि खाली कोई lecture भी सुन रहा है, तो पता चल गया है कि दो, तीन लोग जगे में हैं और lecture देख रहे हैं, थैंक यू, थैंक यू, अरुन, एंड थैंक यू, मुभाहिला, ठीक है, ये बताने के लिए कि कुछ लोग वाती जग के मेरा lecture सुन रहा है, ठीक है बता, तो यहां तक तीन चीज़ हो गए, अब मैं क्या कहता हूँ आपसे, एक सबसे important formula हम निकालेंगे, integration का, ठीक है ना, integration का सबसे काम का formula जो आएगा, लेकिन उसके लिए हम थोड़ा सा पहले नीचे आते हैं, ठीक है, मैं आपको एक task देता हूँ, एक हमारा carriage एक classwork है, हमको क्या करना है, हमको निकालना है, d upon dx of x to the power n plus 1 upon n plus 1, ऐसे ही मैंने आपको एक task दिया, कि हमको यह निकालना है, ठीक है, तो क्या होगा, coefficient, sorry, power, coefficient बनके बाहर आजाएगा, ठीक है, power एक से कम हो जाती है, तो n plus 1 minus 1 क्या रह जाएगा, n, और नीचे क्या है, n plus 1, n plus 1, n plus 1 cancel कर जाएगा, और यह कितना आजाएगा, x to the power, इसका मतलब यह हो गया, कि d upon dx of x to the power n plus 1 upon n plus 1 कितना होता है, x to the power n, इसका मतलब integration of x to the power n dx कितना होगा, x to the power n plus 1 upon n plus 1, ठीक है, तो यहाँ पर अपना final formula लिख लें, सबसे important काल है, क्योंकि इसका सबसे आदा रोल है, सबसे आदा जो काम आएगा, यही formula आएगा, d upon dx of x to the power n plus 1 upon n plus 1 is कितना आ रहा है, x to the power n, इसलिए x to the power n dx कितना होगा, x to the power n plus 1, upon n plus 1, ठीक है, तो यह सबसे काम का formula है आपका, काम का मतलब, यह सबसे ज़्यादा हम लोग यूज करते हैं, जब हम लोग physics पढ़ेंगे, kinematics पढ़ेंगे, या spring पढ़ेंगे, कुछ भी पढ़ेंगे, तो यह वाला क्योंकि ऐसा नहीं कि बाकिस सब बेकार है, या काम नहीं आएंगे, यह भी बहुत काम आएगा, ठीक है न, यह भी कई ज़ेगा पर काम आएगा, खास तोर पे जहां पर, आप दोकुर 12 की ओ, तो chemical kinetics chemistry में पढ़ोगे, first order reaction या radio activity आएगी, वहाँ पर formula का बहुत use है, ठीक है न, तो फिलाल यह हो गया, लेकिन बेठा आप यहाँ पर एक चीज ध्यान देवा, जब हम, जब हम differentiation करते थे, तो differentiation करते वर्ट, इसल्फ numerator में terms आता था, n x to the power n minus 1, यानि कि यह formula n की all values पर काम करेगा, जो real होंगे न, अगर real number है, कोई भी लेलो, मतलब n 1 हो सकता था, n 0 हो सकता था, n minus 1 हो सकता था, n minus 1 by 2 हो जाएगा, n 66 by 77, कुछ भी लेलो, मतलब there is no exception, ठीक है, there is no exception, but यह जो formula आप देख रहे हो, देख, उसमें नीचे क्या है, n plus 1, और अगर कहीं n हो गया, minus 1, अगर n minus 1 हो गया, तो मेरे denominator में क्या बन जाएगा, मेरा denominator बन जाएगा, 0, और हम सबको पता है, कि जो P by 0 की forms होती है, P by 0 की forms, mathematics में, they are not defined, कई बार आप लोग इसको infinity type का कोई symbol दे देते हो, but these are actually not defined, ठीक है, ओके, so P by 0 की forms जो है, वो not defined है, तो इसका मतलब, इस formula में एक limitation है, इस formula का limitation क्या है, कि N क्या नहीं हो सकता, N को minus 1 नहीं होना है, और इस पे लगा लो, सितारा, कितना सितारा, 7 star दे दो जाए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, टेक है विटा, तो ये चीज़ कभी मत पूलना, कि differentiation वाला formula, differentiation वाले formula में कोई limit नहीं है, कोई exception नहीं, कोई condition नहीं है, बट integration वाले formula में आपको समझना पढ़ेगा, कि N को minus 1 नहीं हो सकता, आगे बात समझ मैं, अब अगर N minus 1 हो ही जाए, तो क्या करना है, इसको भी समझ लो, तो अगर N minus 1 है, तो इसका मतलब आप करोगे, x की power minus 1 dx, यानि की 1 by x dx का integration, और चलो उपर फोड़ा सा, ये देखो बेटा, ये क्या है, यहाँ पर आगया, ये देखो, 1 by x dx का क्या है integration, log x, तो यहाँ पर आपको एक note mention करना पड़ेगा, कि integration of x, x की power N dx का, यहाँ पर आपको complete version कर देते हैं, integration of x to the power N dx के दो version होंगे, when n equals to minus 1, and when n is not equal to minus 1, अगर n minus 1 नहीं है, तो एकदम, डंके की चोट पर, क्या यूज़ करेंगे, ये, लेकिन अगर n minus 1 है, तो ये क्या हो जाएगा, log e base x, तो ये हो गया आपका complete formula number 4, ठीक है, तो ये बिलकुल धियान में रखना है, कि अगर integration जब आप यूज़ कर रहे हैं, तो इसका जो parallel differentiation का formula होने वाला था, differentiation में d upon dx of x की power n को जब आप यूज़ करते हो, तो सिंगल expression मिलता है, n x to the power n minus 1 और इसमें कोई if and but नहीं होता है, but integration वाले formula में आपको दो cases दिखने पड़ेंगे, जो basic आपका x to the power n का है, ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक, अब देखो बेटा, अभी integration में एक समस्य और, यह integration इसलिए आपको परिशान करता है, जोड़ा सा differentiation में बड़ा straight forward चला जाता है, अब एक तो integration में पहरे ही जमिला था, अभी हमने कौन सा देखा, अगर मैं कुछ अभी हमने indefinite पड़ा, अभी definite पड़ा, अभी यह सब जो formula हमने पड़े, यह सारे formula किसके हैं, indefinite के, क्योंकि, अभी हम इनको problem में use नहीं कर रहे हैं, सिर्फ formula है, definite का use मैं बार-बार कर रहा हूँ, जब problem solve करेंगे, तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा use होगा, definite integration का formula use होगा, ठीक है, अभी डूसरी problem समझो integration की, there is one more issue in integration, अभी यह issue क्या है, इसको समझे है, d upon dx of x square, कितना होगा बेटा, 2x, और d upon dx of x square plus 3, भी कितना होगा, 2x, addition rule लग जाएगा, constant का differentiation, 0, और d upon dx of x square, plus 4 भी कितना होगा, 2x, इसका मतलब यह हुआ, कि 2x का integration x square होगा, 2x का integration x square, plus 3 भी हो सकता है, 2x का integration x square, plus 4 भी हो सकता है, in fact, d upon dx of x square, plus any constant, का differentiation 2x ही होगा, इसलिए 2x का integration, जो आपको मिलेगा, वो क्या मिलेगा, x square, plus constant, अब थोड़ा सब, एक step आगे-ागे, ठीक है, यानि कि integration में, formula के बाद, हर जगा पर क्या लगेगा, c लगेगा, constant, यह constant, कब निकाला जाएगा, यह constant, calculate तभी होगा, जब हम लोग किसी problem को, solve कर रहे होंगे, problem, solve, करते time, ही इसका use होना है, बढ़ आपको समझना पड़ेगा, कि हमेशा integration में, basic formula के साथ, कुछ न कुछ constant, जरूर चिपका हुआ होगा, ठीक है, ओके, rockstar, sir, will you take doubts, problem in iridove, बिल्कुल नहीं बेटा, ठीक है, अगर आप need के तैयारी कर रहा है, तो आपको, iridove के, मान लीजिए, 100 सवाल है, तो मुश्किल से 100 नहीं, 500 में मुश्किल से 2 सवाल, 3 सवाल ऐसे हैं, जो आपके काम के होंगे, iridove is basically, जो physics की problems उसमें हैं, they are complex mathematics space problem, हाँ, इतना मैं जरूर कर रहा हूँ, जब हम लोग बढ़ लाए होंगे, खास दौर पर mechanics वाला portion, electrostate वाला portion, तो तकरीबन, तकरीबन, जो 20% जो problems हैं, वो iridove की हर किताब में है, चाहे आप SCRMA ले लिजे, चाहे आप NCRT ले लिजे, कोई भी किताब ले लिजे, वो आपको हर जगा मिल जाएंगे, ठीक है न, बट, total iridove की problem solve करने का मतलब नहीं बनता है, मीट के तैयारी में, in fact, even J.E. के लिए भी, ठीक है, even J.E. के लिए भी, आप देखेंगे, तो iridove is a obsolete book, अब उसका फोई इतना ज़्यादा यूस नहीं है, क्योंकि, जो problem iridove में है, वो almost, किसी भी और किताब में आपको आसानी से मिल जाती है, बट, iridove में क्या है, कि problems का categorization बहुती, अलग तरीके से है, ठीक है, तो iridove में बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, ठीक, तो अब क्या हो गया, यह जितने भी आपके formula थे, यानि कि, इन सब formula में, आपको क्या लगा लेना है, प्लस c, प्लस c, प्लस c, और चाहिए आप यहाँ पर थे, तो सम में क्या लग जाएगा, प्लस c, प्लस c, ठीक हो गया, तो यह, आपका आगया, हाँ बिटालो, लास्ट में हम बुक सजेस्ट कर देंगे, ठीक है, अब, next हम आते हैं, थर्ड पर जो हम बोल रहते हैं, definite integration, आपको मालूम है, कि किसी function, का integration माल लिजए क्या आता है, gx प्लस c, ठीक है, अगर आप, integration कर रहे हैं, lower limit A से, upper limit B के बीच में, तो यह definite integration कहलाएगा, और इसकी value आप कैसे निकार लेंगे, जो आपका function आ रहा है, constant को भूल जाएए, constant का कोई मतलब नहीं बनता है, यह जो function आएगा, इसकी upper value, minus function की, lower value, this is your definite integration, अब इसको हमें एक example से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, माल लीजिये हमको बोला, sin x dx को integrate करना है, कहां से कहां, zero से लेके, 90 degree के ठीक है, तो, चलिए पहले ऐसा करते हैं, मतलब पहले, cos x कर लेता हैं, बता रहा हूं क्यों cos x करता हूं, क्योंकि cos x का formula सब को मालूम है, नहीं है, तो उपर से देखते चलो, लेकिन मैटाए सब यार होने चीए, इसको भूलना नहीं है, तो यह आपका हो जाएका, sin x, और limit कहां से कहां, जो x है, zero से, x कहां तक जाएका, 90 तक, तो आप क्या कर लोगे, sin, 90 minus sin 0, sin 90 के value, 1 minus 0, और यह कितना हो गया, this is 1, ठीक हो गया बटा, तो इस तरह से आपने दिखा, कि 0 से 90 करना था, तो इतना हो गया, gamers, हमारा syllabus कम करने वाले हैं या नहीं, ठीक है बटा, इस पर भी एक, इस पर भी आपके लिए हम ले ले लेंगे, ठीक है ना, syllabus कुछ कम हुआ है, आपको, या तो आप next, जो मैं लेक्चर लोगा, तो उसमें फ़हले 10, पन्रे मिनिट आपको बता दूगा, कि syllabus की क्या कहानी है, वो समझ लीजे कि जैसे, अब क्या बोले है, कम तो न के वरावर ही वा, कोई बहुत बड़ा benefit नहीं हुआ है, जो चीश कम हुई है, वो एक्चली किस chapter में, कहां पर क्या use पड़ेगा, उसकी भी मैं आपको कहानी detail में बखाऊंगा, पंदर मिनिट लगेगा, ठीक है ना, अब देखो, एक और example लेते हैं, suppose, integration of 3, x square, यह चलो पर ले 3 नहीं लेते हैं, क्योंकि भी आपने यह वाला किया नहीं, x square dx, x equals to 1, to x equals to 3, इसको करते हैं, तो सबसे पहले तो बेटा, basic formula मालूम होना चाहिए, ना, तो basic formula मतलब, और वैसे भी ध्यान रखना, एक चीज़ सिंपल से याद रखो, differentiation में power x से कम हो जाती है, देखो यहाँ पर समझो, differentiation में क्या होता है, जब आप d upon dx of x की power n करते हैं, तो power हो जाती है, x से कम, और यह power बन जाती है coefficient, और जब आप integration करते हो, तो हमेशा याद रखना, integration of power हो जाती है, x से बढ़ी, और जो power होती है, उससे नीशे denominator में coefficient बना के लिखी रखो, ठीक है न, तो यहाँ पर क्या करना है, power x से बढ़ी कर दो, और जो उपर power लिखी है, power को कहां ले जाओ, denominator में, limit क्या हो जाए कि, limit हो जाए कि, 1, 2, 3, अब क्या करना है, एक बार x से जगा 3 लिख देना है, यानि कि, 3 cube upon 3, minus, नीचे वाला, 1 cube upon 3, आप चाहते हैं यहाँ पर, तो 1 upon 3 बहर लेके, आप इसको ऐसे भी जिख सकते थे, क्योंकि 3 common रहेगा, 1 upon 3, 1, 2, 3, ठीक है ना, तो जैसे भी करोगे, 1 upon 3, 3 cube, minus 1, तो 27 minus 1, 26, तो यह कितना जाएगा, 26 by 3, ठीक है मुटा, एक और example देखेंगे, उसको आप लोग देख भी लो चाहें, next example, integration of 1 upon x square dx, ठीक है, suppose इसको मैं ले लेते हैं, a से b, यह है, इसको क्या करना है बेटा, इसको लिख लेना है, x to the power minus 2, dx, और a से कहां तर, b तर, अब मैंने क्या बताया था, integration में क्या करना होता है, power को 1 से कम कर लो, यानि x to the power, 1 कम कर लो कि कितने हो जाएगी, minus 1, और नीचे भी कितना हो जाएगा, minus 1, और यह, limit हो जाएगी, a से b, यानि ध्यान से देख लेको बेटा, यही सबसे, ज़्यादा यूज होगा, तो minus x की power minus 1, a से b, अब यहाँ पर आपको क्या मैं tip दे रहा हूँ, हमेशा क्या करो, जब भी integration के अंदर minus आ जाए, जब भी integration के अंदर minus आ जाए, तो उसको plus करके normal लिख लो, और limits की अदला बदली कर लो, ज्यान रखो, किस minus को यहाँ से हटा दो, और minus हटाने के साथ, जो limits हैं उनकी अदला बदली कर लो, क्यों, क्योंकि भाई, आपको करना क्या है, जैसे चलो ऐसे ही करो, आप minus x कर रहाँ, तो क्या करते हैं, minus, ठीक है न, अब, यह क्या है basically, minus x a to b है, तो जब आप minus करोगे, तो क्या करोगे, d minus a, यानि कि actually आप क्या करोगे, a minus b, तो जस्ट आप sign बदल दे, तो उससे बड़े आप यहीं पे बदल दो, तो यह आपका जो यहाँ पे लिख रहे हो, इसको आप क्या कर लो, इसको कर लो, x to the power minus 1, और a to b की जग़, b to a, इसको आप लिख सकते हो, 1 by x, b to a, यानि कि, 1 upon a, minus 1 upon b, यह वाला integration, बहुत ध्यान से note कर लेना बिटा, यह आपके हर chapter में आएगा, यह integration आपको gravitation में मिलेगा, यह integration आपको electrostate में मिलेगा, यह integration आपको kinematics में मिल सकता है, यह integration आपको thermal properties of matter में मिल जाएगा, यह integration आपको current वाले chapter में मिल जाएगा, तो धेरो chapters हैं, जहां पर इस form का integration आपको जरूर मिलेगा तो इस वाले integration को ध्यान से देख लो और इसका result कोशिश करो कि यह सब तो ऐसे ही याद करने की कोशिश कर लो ठीक है ना यह वाला integration बहुत ही ज़्यादा बार use होने वाला होता है ठीक है तो 1 upon x square का differentiation session आपका कितना गया minus x की power minus 1 आएगा उसको आप क्या करेंगे limit को पलट के जो a2b है उस limit को आप क्या कर लोगे b2a ठीक है ओके कहां सबतर्शी एकदम से ठीक है तो मेरे खेल से आब आपको काफी हट तक clear है कि जो definite integration है उसमें हम कैसे काम कर रहे हैं दिक्कत बस कब होती है आपको कहां पर ध्यान रखना होता है देखो जब इस तरह से आएका sin x अभी दो बाला तो अभी छोड़ी दो है ना sin x dx 0 to 180 degree अब देखो sin x का integration ध्यान रखना अक्सर बच्चा गड़बड कर वेता है sin x का differentiation cos x होता है ठेके ना but sin x का integration क्या होगा minus cos x ठेके और limit क्या लगेगी 0 to 180 अब मैंने क्या बोला बेटा जब भी minus हो तो हमेशा आदत बना लो कि इस minus को यहां से खतम कर लो और जो limits है उनको अदला बदली कर लो यानि 0 उपर कर लो और 180 नीचे और अब यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा cos 0 minus cos 180 cos 0 होता है बेटा 1 और cos 180 होता है minus 1 तो 1 minus minus 1 1 plus 1 होकर कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा तो इस तरह के integration भी आपको बेटा याद रखने हैं बहुत अच्छे से क्योंकि इस तरह के integration कहा यूज हो सकते हैं यह यूज हो सकते हैं बेटा SHM में इस तरह के integration का काम पढ़ सकता है waves में इस तरह के integration का काम पढ़ सकता है alternating current वाले chapters में या कहीं पे भी mechanics में ठीक है clear अब यहाँ पर एक formula मैंने छोड़ रखा है बेटा उसको भी देख लेते हैं क्योंकि इसलिए integration of EXDX वापस क्या हो जाएगा EX तो यह आप कह सकते हो कि this will be our formula number 5 ठीक है ना this will be our formula number 5 यह E और यह जो log E है इसमें आप परिशान मत होईए इसके लिए मैं अलग से session लोगा मैंने पहले भी बोला आपका एक session मैं लोगा calculation वाला भी कैसे calculation को fast करना है और एक section अभी कुछ basic mathematics में रहेगा जिसमें log trigonometry यह सब चोटे चोटे topic quadratic equations यह सब चोटे चोटे topics है जो मैं cover करूँगा तो अब हमने आज क्या क्या देखा बिटा इसको एक बाँ फटाफर देखने जड़ा सा हमने basically integration को देखा integration को हमने दो तरीकों से समझने की कोशिश करी एक तो as a inverse process of differentiation दूसरा as a summation process याने की सब से important example यादखना अगर एक particle v velocity से चल रहा होगा तो यह कितनी distance travel करेका integration of vtt यह हमने सीखा किना अगर चोटे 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 इंटरो मिलने कालोगा तो this is summation process हम बार-बार vtt, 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 vtt पो add करते चलते हैं फिर हमने देखा कुछ important formula जो की basic definition से निकलाए थे दूसरा हमने देखा indefinite integration और definite integration क्या चीज़ है ठीक है तो definite integration का मतलब अगर integration of fx dx माल लिजे gx plus constant कुछ आ रहा है तो integration of fx dx limit a to b का मतलब क्या है आप upper limit की value minus lower limit की value कर देंगे ठीक है तो ये कुल मुला के आज की class में आपने देखा रहा है ठीक है ठीक है ओके ठीक चलिए अब secondly जो हमारे पास important formula आए देखे न चार पाँच हमारे पास formula है क्या integration के इतने ही formula होंगे नहीं integration के इससे ज़्यादा formula भी हो सकते हैं लेकि मैंने बताया पहले अगर ये 5-6 formula आप representation के side के और 5-6 formula आप integration के side के कर लेते हैं differentiation of constant कितना हो जाता था differentiation of constant हो जाता था 0 ठीक है ना लेकिन अब अगर मैं आपसे बोलू integration of 5 dx या integration of सिर्फ dx कितना होता तो dx का मतलब 1 लिख सकते हैं इसको आप क्या लिख लीजे x की power 0 into dx ठीक है अब आपको क्या करना होता था जब x की power 0 dx करेंगे तो यहाँ पर power आप x से बढ़ा देते थे और नीचे क्या कर देते थे coefficient जो power है उसको नीचे डर्मेटर में ले आते थे यानि कि कितना हो जाएगा x that means rule number 1 differentiation of constant तो 0 होता था but integration of constant जो होगा वो कितना हो जाएगा c times x c times x for example अगर आप से किसी ने बोला 5 dx कितना होगा तो 5 dx विल बी 5 x अगर किसी ने आप से पूछा कि 11 by 7 dx का integration कितना होगा तो 11 by 7 x ठीक होगा second integration में भी integration में भी addition rule लग जाएगा मतलब अगर आपके पास integration इस तरह से आ रहा है f x plus g x dx के form का तो आप इसको अलग अलग कर लीजिए f x dx का integration अलग कर लीजिए और g x dx का integration अलग कर लीजिए ठीक है तीसरा integration में कोई normal multiplication rule काम नहीं करेगा multiplication rule integration में काम नहीं करेगा ठीक है multiplication rule जैसे हमने देखा था differentiation में आपके पास क्या आजाता था d upon dx of f x g x जब आप करते थे तो first function differentiation of second function plus second function differentiation of first function बट इस तरह का कोई multiplication वाला rule integration में काम नहीं थे ठीक है अब यह हमारी तीन चीज हो गई integration में अब हम यह समझने की पोशिश करते हैं कि अगर मैं आपको कहता हूँ कि यह एक कि अगर है आपको को ग्राफ है ठीक है और यह ग्राफ के नाम पर आपने क्या क्षी यह ग्राफ के नाम पर आपने क्षी स्ट्रेट लाइं which is parallel to x-axis ठीक है अब यह line exist करती है suppose यहां से लेकर suppose यह x equals to 1 से लेकर x equals to 4 तक और यह आपका y यहां पे 0 है और suppose this y is 5 और मैं आपसे पूछ हो what is the area under the line over x-axis यानि कि जो line x-axis पर कितना area cover कर रही है तो क्योंकि आपका figure क्या बनेगा एक rectangle बनेगा तो आप आसानी से answer बता देंगे कि सर यह है 4-1 3 और यह आपने दे रखा है 5 तो यह हो जाएगा 5 x 3 यानि कि 50 जो भी units है centimeter है तो centimeter square meter है तो meter square इसी तरह से अगर यह graph में जो आपकी line है वो कुछ इस तरह से होती और आप से पूस्टे कि इस line का अंदर area बताओ जो एक्सेक्स में तब भी आप बता देटे क्योंकि अब यह क्या बन जाता area of triangle ठीक है या अगर अगर यह line कुछ इस तरह से होती यह इस तरह से y और x और मैं आप से पूस्टा कि यह line x-axis पे कितना area cover कर रही है तो यह area cover हो जाता और अब अगर आप देखते तो यह बन जाता क्या trapezium और आपको trapezium का area निकालना भी आता है और इस तरह से आप trapezium का area निकाल के हमको बता देए ठीक है बट इन तीनों चीज में क्या था rectangle, triangle और trapezium में कि इनका formula आपको याद था क्यों याद था क्योंकि जब आप छोटी classes में थे जब आप 6, 7, 8, 9, 10 कहीं भी रहें तो यह सारे formula आपको बता दिये गए थे ठीक है ना तो यह आपने बहुत छोटी age से याद करके रखे हुए हैं इसलिए आपको इनको बताने में कोई दिक्कत नहीं होती है सर्किल का एरिया भी आपको मालूम है तो बहुत सारे formula आप याद करके बैठें लेकिन अब क्या होता है बेटा आप माल लीजिए मैं फिर आपको एक ग्राफ देता हूं y versus x का और इस बार ये ग्राफ इस तरह से है और फिर मैं कहता हूं कि मुझे एरिया निकाल कर दो तो no doubt ये तो एरिया बन रहा है ठीक है लेकिन सवाल ये है कि स फिगर का नाम क्या है ये जो shaded figure है इस shaded figure का तो मेरेको नाम ही नहीं पता तो इस shaded figure का area क्या होता है ये तो मैंने कहीं पड़ा ही नहीं तो मैंने कहा मैं ऐसा करता हो वीचा मेरे पास एक टेक्निग है मैं आपको इस चॉटकट बता देता हूँ चॉटकट क्या है मैं कहता हो कि आप इस तरह से दो डूसरा रेक्टेंग्ल हो गया इसको बोल दो rectangle 1 इसको बोल दो rectangle 1 और इसको बोल दो rectangle 2 मैंने कहा कितना simple हो गया ये rectangle आप निकालोगे यहाँ से y आपको पता चल जाए यहाँ से y पता चल जाए तो दोनों figure देखकर तो मैं कहता हूँ area under the curve area under the curve हो गया area of rectangle 1 plus area of rectangle 2 और कितना असानी से आपका answer निकल गया लेकिन क्या आप को objection नहीं करोगे बेटा आप एक objection करोगे आप को कि सर ये दोनों तो सही है इसका क्या ये जो उपर वाला जो up shaded हो रहा है सर ये तो आप खा गए ये और यहाँ सर आप ये खा गए ये चीज ठीक है तो आप कहेंगे कि सर इसने से फिर आपका जो yellow वाला जो area है वो कहा गया उसका क्या हुआ तो अब अगर मैं आपको बोलो अरे छोड़ो यार उसको छोड़ो वो बेकार का area है ठीकि नहीं उसको मतलो प्योंकि फिर उसके रखने से answer नहीं आएगा तो मज़ा पढ़ी न आपको बेसर यह क्या बात वही वहाला answer नहीं आरा तो आप कुछ भी करोगे कुछ भी बोल दोगे है ना तो जैसे यह तो वही बात हो गई कि मान लीजे मैंने एक maths का question यह मान लिए हमने हमने physics का कोई question किया और physics का question करके मेरा answer आ रहा है तो कूछ आट कर दिया मैं कोगे रा answer निकालने के लिए तो यह कोई बात थोड़े न मैं रहा है और yellow वाला मान लीजे 20 आ रहा है तो क्या 100 रुपे अगर आपके पास है तो उसमें से 20 रुपे थोड़े ना किसी को देदोगे लेकिन अगर आपके पास एक लाख रुपय होंगे तो शायद आपको एक रुपया डोनेट करने में दर्द नहीं होगा गर आपके पास एक लाख रुपया होगा तो आपको एक रुपय डोनेट तब आपको होगे हाँ साथ छोड़ो एक लाख में एक आया एक गया कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन जैसे एक लाग रुपे में कोई आपको पांच रुपे कम भी देदेगा तो भी चलेगा बटा को किसे दस रुपे लेने हैं और वो पांच रुपे दे तो वहाँ थोड़ा न मानगे क्योंकि परसंटेज में दस का पांच 50% हो जा रहा है है कि नहीं तो आपको गए नहीं सर ये टेक्निक हम नहीं मानेंगे क्योंकि इसमें आप यलो वाला हमको बता ही नहीं रहे हो कि यलो वाला एरिया कितना है मैं गरी करिया है मैंने का ठीक है बेटा बात तो तुम लोग सही कह रहे हो मैंने का अच्छा चलो एक काम करके देखते हैं बेटा हम इस बार फिर से कर लेते हैं ये ठीक है न और इस बार कर को दो हिस्सों में न बाठ कर हम क्या कर लेते हैं चार हिस्सों में बाठ ले ठीक है और अब ये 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 और ये ठीक है और इस तरह से अब आपको क्या मिल जाता है चार रेक्टेंगिल ये चार रेक्टेंगिल लेकिन अभी भी अभी भी ये वाली प्रोब्लम ऐसे की वैसे है हुआज भी आप डूगे अभी भी तो ये यल्लो वाला कोर्शन अभी भी आप नहीं छोड़े तो इसका मतलब हम इन चारओ reel यह लिख लें तो भी मेरा आंसर करेक्ट नहीं होगा R1 प्लस R2 प्लस R3 प्लस R4 अगर मैं मिला के खतम भी कर लेता हूँ तो भी मेरा आंसर नहीं आएगा क्योंकि अभी भी कुछ यल्लो वालट अप्चा हुआ ठीक एगरी आप इस बार मैं फिर क्या करता हूँ बेटा मैं कहता हूँ ठीक है फिर से हम ये कर लेते हैं और इस बार मैं कहता हूँ कि इसको और पार्ट्स में डिवाइड करते हैं ठीक है ना और पार्ट्स में डिवाइड करते हैं यानि की हाफ किया फिर उसका हाफ किया फिर उसका भी हाफ कर देते हैं ये फिर यहां से भी हाफ कर देते हैं फिर उसका भी हाफ कर दिया ये और को तो इसका भी हाफ करते चलो यानि कि इस तरह से अब हमने क्या किया अब हमने और छोटे-छोटे rectangle बनाने शुरू कर दो है अब यह 15 सोलर rectangle बन गए होंगे ठीक है अब देखो कि अब अगर हमारे पास rectangle बनते हैं तो क्या होता है हमारे पास एक rectangle दूसरा rectangle तीसरा चौथा पाँच वाँच है न साथ फिरी आठ फिरी नौ फिरी तरस इस तरह से हमारे पास अब यह कुछ-कुछ rectangle आए अब देखो यह हमारे जित्ते भी rectangle बन रहे हैं यह सारा तो rectangle का area हो जाएगा ठीक है और जो problem करने वाला area था यानि कि जो problem करने वाला area था यानि कि जो yellow zone जो हमारी थी ठीक है ना यह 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 ठीक है अब मेरे खास से कई लोगों को clear हो रही होगी बात कि अगर हम एक sequence और आगे चल देए बेटा और इस बार मैं 16 नहीं 32-50 times तक इसको divide करने लग जाओं तो क्या होगा इस चीज को अगर हम सोचने की कोशिश करें तो देखो क्या होने वाला है मैं इसको किस तरह से divide कर दूँ बहुत सारे parts में और फिर आप इसको divide करना शुरू कर देए वरसा मेरा हाथ घूम जाएगा क्योंकि मैं pen tap पे हूँ यह देखो और अब जो यह रेक्टेंगल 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 यह रेक एक चीज क्लियर हो गई वेटा कि अगर मैं यहां पर अब लिखता हूँ area of rectangle area under the curve area under the curve को अगर मैं लिखना शुरू कर दो area of rectangle one plus rectangle two plus rectangle three dot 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 ठीक है ना अगर मैं इसको infinite rectangle बना दो तो आपको समझ में आ रहा है जितना ज्यादा rectangle बनते जा रहे हैं जो मेरा yellow वाला portion है वो किसको tend कर रहा है zero को तो अगर r infinity को tend करेगा तो आप कह सकते हैं जो yellow वाला जो area था वो almost zero को कर जाएगा तो आप कह सकते हैं area under the curve को आप निकाल सकते हैं कैसे area of infinite number of rectangles infinite number of rectangles हरां कि अभी भी समझ्या है अब आपको विसार infinite कैसे निकालेंगे मैंने का उसको छोड़ दो लेकिन कम से कम हमने क्या सीखा what we have learned हम कम से कम एक चीज़ सीखे कि एनी कर can be represented in form of in form of that thing कम से कम यह तो हमने सीखा ठीक है अब आज मैं देखो मैंने क्या बोला ना पिटा हम अगर conventional way से पढ़ोगे जिस तरह से तुम पढ़ते वे आये होगे तो कभी integration clear होगा ही नहीं ठीक है न अगर आपको integration को समझना है तो आपको integration को एक दूसरे तरीखे से समझना होगा जिससे आप सवाल लगा सको जैसे यह क्या है बेटा circle है समझना है कि किसी भी circle को हम इस तरह से यह हमने क्या कर दिया एक rectangle यह हमने क्या कर दिया दूसरा rectangle ठीक है अब होगा क्या क्या क्योंकि यह curve है no doubt यह जो rectangles बन रहा होंगे curve पर जब आप rectangle बनाऊगे तो जब आप इसको देखोगे जब आप इस वाली line को देखोगे और जब आप इस वाली line को देखोगे तो no doubt यह line तिर्ची होगी थोड़ी से that means exact rectangle ऐसा होना चाहिए यह लेकिन हमारा जो rectangle होगा वो थोड़ा सा कैसा होगा इस तरह के तो यानि कि अगर हमारे rectangle की नीचे वाली side x होगी तो उपर वाली side x नहीं होगी x से थोड़ी से कम हो सकती है या उपर वाली x होगी तो नीचे वाली थोड़ी से ज़्यादा हो जाएगी बड इश्यू क्या है कि आप ऐसे समझो अगर आपके पास एक rectangle है 5 into टेके ना यह है उपर का 5 नीचे का 5 टेके ह अगर यह 5 की जगर 4.999 भी हो जाए तो क्या फरक पड़ेगा बस यही concept हम यूज कर रहे हैं कि हम circle को कैसे काटेंगे बहुत ही छोटे छोटे पार्ट्स में बस यहां पर की क्या है की यह है कि हम जो rectangles बना रहे हैं बहुत ही छोटे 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 बनाते जाएंगे इस तरह से ताकि किनी भी दो का डिफरेंस इतना कम रहे तो आपको क्या समझ मार जाएगा कि इस पूरे circle को हम कैसे represent कर डालेंगे अब ऐसे करोगे तो यह कहीं से rectangle नहीं लेगा इतना बड़ा कर दोगे तो यह क्या दिखने लगए गाट्रफीज हैं लेकिन देखो अगर आप यह ल इसा लग रहा है तो आपको क्या समझना होता है integration जो है integration क्या टेकनीक है basically integration is the technique of approximation आप यह समझें integration क्या है integration is the technique of approximation ठीक अब मैं आपको दो तरीके से समझाता हूँ इस चीज़ को ठीक है देखो बस लास्ट है पांच मिनट में खटम करेंगे आज की class देखो circle का area कितना होता है सब को पता है circle का area होता है पाई यार इसको है ठीक है बटा अब सवाल यह आता है कि यह circle का जो area है यह आप निकालोगे कैसे ठीक है circle का area आप निकालोगे कैसे यह चीज़ आप समझो तो अगर हम क्या करें इस circle को हम दो part में divide करें तो तो अगर हम इसके उपर इस तरह से line by line रखते चलें ये line ये line ये line इस तरह से हम रखते चलें यहां से यह, यहां से यह, तो होगा क्या कि अगर आप यहां से लेके यहां तक देखो यहां से लेके, यह तॉप पॉइंट से लेके यहां तक देखो तो basically आपको क्या मिल रहा है, आपको एक पूरा set of किसना मिल जाएगा, triangle का no doubt यह वाला area wastage होगा, लेकिन अगर हम इसी line को, इसी line को अगर हम, अब ऐसे समझे यह, पहले तो यह समझे, हम एक dot रखते, इसके किनारे पर, इस तरह से, रसी, एक दाने के एक point के चार और, इस तरह से आप एक रसी लपिटते जाते, लपिटते जाते, लपिटते जाते, ल यह, तो आपको क्या मिलता जाता, एक disc जैसे मिलती जाती, तेके न, तो मैं इसको परवसा गाड़ा कर दे रहा हूँ, यानि कि, अगर आप इसको, इस तरह से, यह लपिटते जाओगे, तो यह आपको धीरे-धीरे करके, क्या मिलता जाएगा, यह देखता, होता कि नहीं, देखते चलो धागा, ठीक है न, तो मैं फिर से बनाते दिखाता हूँ, हमने क्या किया गेटा, हमने एक point ले लिया, यह मेरा center point है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस point के, चारो और, सिर्फ इस तरह से, एक, कोई भी, चीज को डालता जा रहा हूँ, यह है, तो यह क्या बनता जा रहा है, circle, यह तो, पुरा न, अब आपको छोटी class में, बोल बोल के रटा दिया गया है, कि भाई, जो circle का area होता है, वो कितना होता है, पाई यार, square, ठीक है, यह हमारा बन गया circle को, ठीक, अब मैं क्या करता हूँ, इस circle में से, suppose, ठीक है, यह circle बन गया, और यह हमारा, बीच का कहलो, dot point था, यह, ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इस circle पे आके, इस circle पे आके, एक, छोटा सा यह जो ring है, यह निकाल लेता हूँ, ठीक हो गया, clear, अब, अगर मैं इस ring को, देखूं, यह जो ring आपने यहाँ पर बनाया है, suppose, यह यहाँ से, कितनी दूरी पर है, यह यहाँ से है, एक्स दूरी पर, इतनी दूरी पर, एक्स दूरी पर, ठीक है, तो होगा क्या, इस ring को अपने बाहर खोल के ला रहा हूँ, ठीक है, इसका, यह जो ring है, यह, ठीक है, इसको मैं बाहर खोल के, ऐसे, इस पे cut लगा देता हूँ, तो क्या होगा, एक अंदर वाला cut खूल जाएगा, और एक बाहर वाला cut खूल जाएगा, यह, इस तरह से होजाएगा न, क्योकि बाहर वाला perimeter फोड़ा सा ज़्यादा होगा, अंदर वाला perimeter कम होगा, ठीक है, अब, अगर मैं इसके यह दोनों हिससे, ignore करता हूँ, कैसे ignore कर कि अगर अंदर वाला x और बाहर वाला कितना हो x plus dx और dx बहुत चोटा हो यानि x होता हो माली ज़िए 2 cm तो dx होता हो 0.00001 cm तो आप dx को क्या कर सकते हो इग्नोर कर सकते हो उस case में यह आपका क्या बन जाएगा बेटा उस case में यह आपका एक rectangle बन जाएगा जिसकी लंबाई कित नहीं हो जाएगी dx तो इस strip का area इस strip का जो area है वो छोटा सा area क्या हो जाएगा 2 pi x dx और इस तरह से आप हर level पे जाके फिर यहां से अगला वाला ring निकाल लो है ना तो इस तरह से आप निकालते रहते तो इस तरह से आपके पास यह circle आते जाते हैं और सबसे बाहर वाला circle सब से बड़ा बन जाता है और इस तरह से बिलकुल अंदर वाला देखते तो अंदर वाला circle क्या रह जाता है अंदर वाला circle डॉट की तरह रहाता हूँ है तो यह मैं आपको समझा रहता है कि तरह सर्की कोय ट्राइंगी क्या है एगर आपको इसका area निकालना है तो सारे da's को क् को जोड़ दो यानि की आपको क्या करना होगा डी ए प्लस डी ए प्लस डी ए कितनी बार अंगिनत बार तो इसी को क्या बोलते हैं integration of da अब जब आप integration of da करोगे तो आप क्या कर लो आप कर लो बिटा integration of 2 pi x dx जिसमें से limit कहां से शुरू होगी x जो पहला radius है वो कितना होगा x is equal to 0 और last वाले रिंग का radius कितना होगा जो आफरे रिंग निकलेगा x equals to r तो limit क्या लग जाएगी x equals to 0 to x equals to r 2 pi constant है उसे बाहर दे लो और x dx का integration कितना हो जाएगा x square upon 2 0 से r 2 से 2 cut जाएगा और यहाँ जाएगा पाई r square minus 0 और इस तरह से आपको area of the circle क्या मिल जाएगा area of the circle आपको मिल गया पाई r square जिसे आप छोटी classes से याद करके चल देते तो basically ध्यान मतिए यह जो formula आपको छोटी classes से कराया गया है यह formula किसका नतीजा है integration का और आज आपको एक बात समझ में आने चाहिए कि circle का area pi r square नहीं होगा circle का area pi r square से थोड़ा सा different होगा क्योंकि circle का area निकालते हो बार बार आपने किस वाले portion को क्या किया है omit किया है मेरी बार समझ में आरी बेटा ठीक है आपको यह समझ में आना चाहिए कि लेकिन इस formula को हम बच्पन से use कर प्रिवे आ रहे हैं हालांकि यह जो formula है यह थोड़ा सा इसमें error है क्योंकि जब यह formula आपने derive किया है तो no doubt आपने इस हिस्से को क्या किया है इस हिस्से को बार बार हर cycle पर आपने इस वाले हिस्से को ignore किया बच क्योंकि यह tending to zero था इसलिए अगर आपने ignore भी क्या है तो बहुत बड़ा फरक आपको नहीं पढ़ता है आगे बास समझ को है तो इस तरह से जो integration है हर चीज जो भी आपने formula area के जो भी आप volume के formula आज तक कड़े हो या जितने भी maximum आपने mathematics में छोटी classes में formula रटे हैं basically all are the result of integration तो इसका मतलब कहीं न कहीं indirect way में हम छोटी class से integration उस कर रहे थे और यह integration technique का सबसे basic road है कि जहां पे देखो छोटा छोटा element लेके यानि circle का area निकालने के हमने एक छोटा सा element लिया और बार बार उस element को लेते गए लेते गए और उस element के area को add करके हमने क्या किया integration किया तो यह integration की basic philosophy है देखा integration का मतलब आपको छोटी छोटी units लेनी है और उनको add करना है तो आगे चलके आप देखोगे किन किन chapters में बहुत ज़्यादा use पड़ेगा कोई chapter बचेगा ही नहीं आप kinematics पढ़ेंगे वहां integration का use होगा आप center of mass पढ़ेंगे वहां होगा आप work power energy पढ़ लीजे आप rotation chapter पढ़ लीजे आप gravitation chapter पढ़ लीजे आप fluids पढ़ लीजे आप SHM पढ़ लीजे तो मुझे नहीं लगता कि इतने सारे chapter से बिटा यह 70% physics तो ऐसे इंप्रूड होगी इन सब chapters में तो आपको समझना पढ़ेगा कि बिना differentiation और integration के बिना differentiation और integration को के concept को समझे बिना अगे बढ़ते हैं तो कोई फायदा नहीं होगा कही ने कहीं पर जाके आपकी गाड़ी अटक जाती है and believe me 60% बच्चा जो नीट की तैयारी करता है वो सिर्फ किस में पीछे रह जाता है जो basic mathematical tools होते हैं वो सिर्फ क्योंकि उनके ध्यान नहीं दिया होता है basic mathematical tools में जैसे बिता calculus है differential integration कुछ basic trigonometry हो जाती है कैसे average निकालना होता है कुछ basic geometry नहीं आती है बच्चे को कुछ algebra तो होता क्या है इन सब basic basic चीजों की वज़े से जो बच्चा होता है जब उससे सवाल नहीं लगते हैं तो वो घबरा जाता है एक हमने देखा differentiation वाला पार्ट और दूसरा हमने देखा integration वाला पार्ट इनके कुछ जो basic basic formulas थे वो हमने देखे जैसे differentiation में सबसे important पार्ट ही आया था और integration में इसके दूँ expression आये थे और अगर n आपका minus 1 है तो यह आपका होगया था 1 by x dx याने की log e base x टेक है दें geometrically जब हमने देखा था तो differentiation ने हमको बता दिया था slope at a point this 10 theta was equal to dy by dx और अगर हमने integration में geometrically देखें तो यहां पर जो आपका integration बता रहा था integration आपको बता रहा था area under the curve तो यहां तका part basically हम लोगो ने देखा था last की classes में इसके लगवा भी कुछ कुछ देखा था लेकिन major जो आज की class में जिसका हमको काम करेगा वो यही 3-4 चीज़ा रहेंगी जिसके हम लोग work out करेंगे ठीक है बता तो तो एक चीज़ को प्रस्वार डिटेल में देख लेते हैं जो हम area under the curve की बात कर रहे थे तो मान लीजिए हमारे पास एक straight line function है suppose y equals to 2x अगर हम इस function को plot करते हैं तो कुछ हमारे पास values आ जाती है माल लीजिए 0 पे 0, 1 पे 2, 2 पर 4, 3 पर 6 और इनको हम यहाँ पर plot कर लेते हैं यह 1, 2, 2 पर 4 और 3 पर 6 और इस तरह से यह हमको एक straight line में जा रहे हैं अब हमसे पूछा कि माल लीजिए y जो है वो distance show कर रहा है या position और x axis जो show कर रहा है वो क्या कर रहा है time show कर रहा है यानि suppose x axis पर क्या है time और y axis पर क्या show हो रही है position अगर आप इसको physics का question रहाना चाहते हैं तो आप से पूछेगा what will be the area under the curve कहां से कहां x equals to 0 to x equals to 3 अब आपको यह समझना विटा है कि यहां से आपके पास दो methods हैं we have got two methods तहला तरीका area under the curve area under the curve हमको पता है integration of fx dx और आप limit लगा लिजे x equals to 0 to x equals to 3 आपका function है 2x dx 0 to 3 यह हो जाएका 2 x square upon 2 x का integration ठीक ना x की power 1 है तो यह 2 हो जाएका नीचे 2 आजाएका 2 से 2 कट जाएका और limit 0 से 3 और यह आपका आजाएका 3 square minus 0 square यानी की 9 और अगर हमारे question के हिसाब से यह position होती यह स्पीड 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 श्जाक है तो अगर हम अपने question के इसाब से देखते तो y axis पर speed यानि कि हम क्या निकाल रहे होते v dt और कल मैंने बताया था ये चीज़ क्या होती है distance तो एक तरीके से आपने क्या निकाल रहे होती distance लेकिन अब आप एक चीज़ को समझो आप बिना integration के सीधे भी बता सकते हैं कि ये जो triangle का area होगा यहां रखेगा integration of fx dx area और दिकार भी होता है और क्योंकि यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर जो figure बन रहा है वो है triangle और triangle के area का formula हमको आता है तो मेरे लिए यहाँ पर आसानी हो जाएगी कि मैं बिना integration के सीधे triangle का area निकाल दूँ half height is 6 into basis 3 तो वो भी क्या आ जाता है 9 तो क्या advantage हो गया बिटा यहाँ पे मुझे integration से बज गया मैं और मेरा answer जो है वो थोड़ा सा जल्दी आ गया जो मेरा answer है वो थोड़ा सा जल्दी आ गया now what is the key the key is यह main चीज होती है वेटा जो आपको rule कह लीजए या जो समझना होता है अगर आपका function linear है मतलब जो आपका graph बन रहा है वो बन रहा है क्या straight line तो straight line जब भी बनेगा तो आपका जो area अंडर तक करवाएगा या तो इस तरीके से triangle बनेगा या फिर इस तरह से होगा तो rectangle बनेगा या अगर इस तरह से होगा तो trapezium बनेगा यानि कि figure क्या होगा आपका triangle rectangle या trapezium और क्योंकि इन सब का इन सब का area का formula मेरे को आता है इन सब के area का जो formula है वो मेरे को आता है इसलिए linear function के case में मैं integration पर नहीं जाओंगा और मैं सीधे figure से answer निकाल दूँगा तो मैं जो answer calculate करूँगा मैं answer calculate करूँगा किस से figure से ठीक है that means जब भी linear graph होगा हम integration को avoid करके area निकाल देंगे ठीक है और second rule second rule क्या है जब भी function non-linear होगा यह इस तरह से y और x non-linear होगा तो यहाँ पर आपको integration करना ही करना होगा यहाँ पर area आप सिर्फ कैसे निकालेंगे integration करके ही निकालेंगे हो सकता है आपको तोड़ा सा time लगेगा बट कोई बात नहीं यहाँ पर और कोई option नहीं है तो rule समझगे बटा मेरे लिए सबसे important चीज यह है कि जब मेरे पास questions आते हैं तो मेरे questions में आपको यह समझना है this is called as beta problem solving technique जो आप बोलते हो ना बिटा कि सर हम theory तो पढ़ते हैं बट theory पढ़ने के बाद हमसे सवाल नहीं लगता है ठीक है कि हम theory पढ़ते हैं बट theory पढ़ने के बाद हमसे सवाल नहीं लगता है क्यों नहीं लगेगा सवाल क्योंकि कहीं न कहीं पर जो आपने पढ़ा हुआ होता है उसको आप एक technique में apply नहीं कर पाते हो मिला के की concept क्या रहेगा तो की concept यह रहता है पच्चे कि अब आप समझ लो जो भी आपकी problems होंगी जो भी आपकी problems होती हैं उनमें कोई न कोई relation दिया होगा between two quantities अब इसको आप बोल सकते हैं जैसे suppose speed और time के बीच का relation दे रखा है this is the relation between v is speed and t is time अब या तो यह function इस तरह का होगा v is equal to u plus a t type का यानि की straight line या फिर यह function इस तरह के होंगे v is equal to u plus a t square type के यानि की curve straight line नहीं होगा अगर यह straight line है अगर यह functions straight line है और आपको v dt करने को बोला गया है तो आप v dt को mathematically मत करिये आप सीधे area under the curve निकाल दीजे वो आपको easy पड़ेगा area under the curve निकालना आपको easy पड़ेगा लेकिन अगर function curve है non-linear type के हैं फिर आपके पास कोई option नहीं है आपको इसको आगे carry करना पड़ेगा और अपने steps करके आप इसका answer निकालेगा ठीक है बेटा ओके तो यह main चीज है आपको बस यह पकड़ना पड़ेगा कि problem में जो graph आ रहा है क्या वो straight line है या straight line नहीं ठीक है बेटा जैसे suppose मैं एक example से समझाता हूँ हमको बोला particle की velocity इस तरह से depend करे कि 2 प्लस 3T 2 प्लस 3T ठीक है सबसे पहले तो अगर मैं आपसे पूछ हो what is the speed at T is equal to 0 बता सकते हैं हम T को 0 पुट करतेंगे तो V initial कितना आजाएगा 2 meter पर सकते हैं ठीक है traveled distance traveled in 0 to 4 seconds distance traveled in 0 to 4 seconds तो मेरे पास पेटा दो चोईस हैं देखो पहली चोईस आप कहेंगे कि सर जो speed होती है वो होती है rate of change of distance तो DS बराबर हो जाएगा VDT यह VDT क्या represent कर रहा है यह VDT represent कर रहा है छोटे छोटे जो intervals है उसमें particle कितना कितना चला है जैसे यह DS1 फिर यह DS2 तो यह सब क्या है यह represent कर रहा है V1DT फिर यहां पर कुछ हो जाएगा VTDT भी change होता जाएगा तो अगर आप सारे DS को जोड़ दें यानि आपकी distance क्या हो जाएगी integration of DS यानि कि integration of VDT कितना time interval आपको दिया है 0 से 4 seconds तो आप इसको integrate कर देंगे 0 से 4 seconds अब V का expression आपको क्या दिया है बिटा इसमें आप V का expression लिख लेंगे 2 plus 3 T तो S वराबर आपका हो जाएगा 2 plus 3 T into DT 0 to 4 ठीक है अब इसको जैसे आपको integration करना सिखाया है वैसे आप integration कर लीज़े बिटा ठीक है तो यह 2 DT अलग कर लेते हैं 2 DT को अलग कर लो 0 to 4 और 3 T DT को अलग कर लो 0 to 4 T का integration कर बताया था कितना हो जाएगा T 0 to 4 plus यहां से 3 T square by 2 again 0 to 4 तो यह हो जाएगा 2 तो यहां से यह कितना हो जाएगा 4 minus 0 plus यहां से 3 by 2 4 square 16 minus 0 तो यह आपका आगया 8 plus 8 चीज़ा 24 यानि की 32 meters तो 32 meters आपने answer में गाला है यह था method number 1 दूसरा तरीका क्या था बेटा आपके पास कि आप यहीं पर फटा फट एक VT graph बना ले VT टेके ना T is equal to 0 पर speed हमने already निकाल ली है टेके ना T is equal to 0 पर already हमने speed निकाली हुई है कितनी 2 तो इसको 2 से शुरू कर लीजे और graph क्या हो जाएगा यह straight line ठीक है और जब यह time 4 हो जाएगा तो velocity कितनी हो जाएगी बेटा इसको 4 कर देंगे तो velocity at 4 second will be 2 plus 3 into 4 यानि की 14 meter per second ठीक है तो यह हो गया 14 और यहां से यह 0 और यह 4 ठीक है तो यह कितना हो जा रहा है यह हो जा रहा है 14 यह हो जा रहा है 2 और यह हो जा रहा है 4 और trapezium का जो area बनता है यह trapezium बन रहा है half sum of table sides यानि की 2 plus 14 into 4 ठीक है तो exactly यह भी आपको क्या मिल जा रहा है 32 meters अब यह आपके मर्ची है बेटा अगर आपको यह easy लगता है मैं जबरस्ती नहीं कहूंगा ठीक है अगर आपको यह easy लगता है तो आप इसको करो अगर आपको यह easy लग रहा है easy का मतलब कम time consuming तेक है ना जिसमें आपको लग रहा है अगर आपको लगता है कि यहां से कम time में आ रहा तो आप यह लग रहा है तो मेरे ख्याल से इसमें मुझे less time लगा इसको करने में मुझे कम टाइम लगा बट यह सब्जेक्टिव है अगर किसी को लग रहा है कि नहीं सर हम यह जल्दी कर सकते हैं ठीके ना अगर किसी को लग रहा है कि सर हम यह जल्दी कर सकते हैं तो आप इससे जाए लेकिन मेरा परपस क्या है कि मेरा concept क्या है बिटा इस चीज़ चुकि यह पे भी graph से related या function से कहीं पे भी integration based question आएगा तो सीधा सा पंडा है कि अगर आपका जो function है वो linear है अगर आपका function linear है तो आप integration को avoid कर सकते हैं integration को avoid करिये और किसकी approach से चलिए हमेशा graphical approach से चलिए आपका time कम लगेगा ठीक है बिटा 14 किसका है बिटा CR checker 14 नहीं बिटा 32 आ रहा है ठीक है बहुत अच्छा ठीक है very good very good ठीक है चलिए आप क्या करते हैं बिटा अब हमने जो पिछले 2-3 निर में पढ़ा उससे related हम लोग कोछ questions लगा लेते हैं ठीक है तो start ready है questions लगाने के लिए चलिए मैं भी ready हूँ ठीक आप लोग के लिए problem के लिसमेन रखे देखे problem number 1 velocity of a particle is इतना दे रखा है v equals to v naught plus gt minus ft square इट्स position ये बिटा AIEEE 2007 का question ठीक है ओके if its position is x equals to 0 and t is equal to 0 then its displacement after unit time तो एक second के बाद का हमको displacement बता रहा है कौन करेगा बिटा फटा फट चलिए निकालेंगे बिटा आप लोग कि मैं करूँ करोगे ना आप लोग खुद से बिटा इसको try करिए करिए चलिए या फकी फकाई रोटी चाहिए तो बोलो मैं फटा फट करके दे दू जैसा बोलो ओके बिटा सिया ठीक ठीक सिया speed 14 मीटर पर सेकेंड ओके बिटा एकदम सही सिया वही मेरे को लगा कल तुम इतना बढ़ी है जवाब दे रही थे काई का रड़ोटर बिए सिया यह आप लोग करोगे बिटा हा ना तो बता दो इस question को कर रहे हैं आप लोग कि मैं करो second option very good second option बहुत बढ़िया सारंग, जिन्टू, अकाश तले अकाश बेगदम regular बच्चा है बिटा आप इतने regular हो जाओगे न जितने भी लोग regular देख रहे हैं सिया very good, सिया का भी second बिंदा मोधी, बिंदा भी शायद पहले class करी है बट कुछ नाम को समझ में आने लग गए हैं दीरे दीरे वंच भुटानी second ठीक है बिटा तो सबका answer आ गया ठीक है तो आपका velocity का expression दे रखा है इसको आप क्या लिख लेंगे dx upon dt तो यह हो जाएगा v0 plus gt minus ft square dt हमने क्या यूज किया हमने v बराबर dx upon dt यूज कर लिया और अब x के लिए हम क्या करेंगे integrate कर देंगे तो सबको अलग लग कर दो v0 dt ठीक है ना plus gt dt minus ft square dt और सबके limit कहा से कहा लगा देंगे बिटा हमारा time कहा से कहा दे रखा है 0 से 1 second 0 से 1 second 0 से 1 second in fact यह हमारा displacement निकल रहा है ठीक है ना तो क्योंकि original t is equal to 0 पर पार्टिकल कहा है 0 पर तो इसको भी actually आप जा कर सकते हो जब आप integrate करोगे तो x कहां से कहा आएगा x initial से x final ता आएगा तो आपको मिल क्या रहा है basically x final minus x initial ठीक है तो यहां से यह v0 t हो जाएगा ठीक है तो v0 constant है यह t हो जाएगा 0 से 1 यह आपका हो जाएगा g t square by 2 again 0 से 1 और यह हो जाएगा आपका f t cube by 3 again 0 से 1 सब पर limit लगा देंगे तो v0 plus g by 2 minus f by 3 is the answer ठीक है ना? so constant option second option is the correct answer ठीक चलिया next question अच्छा यह तो वह यह आगे है तिससे अब यह देखा विटा ठीक है अब यहां पर क्या करना है आप इस question की trick समझो पहली चीज particle starts moving यानि की particle की initial speed particle की initial speed is 0 और particle का x initial भी कितना है? at t is equal to 0 ठीक है? अब कई बच्चे इसमें क्या करेंगे? कई बच्चे इसमें सिधे integration करने लगेंगे अब यहां पर क्या यूज करना है विटा देखो differentiation वाली class याद है तो differentiation वाली class में क्या बताए था v equals to sorry a equals to क्या होता है? dv by dtb होता है ठीक है ना? और a equals to v dv by dxb होता है ठीक है ना? हालांगे इस question इसका roll नहीं आएगा लेकिन मैं एक और question यहां से भी आपको कराऊंगो ऐसे हो तो अगर मैं यहां से acceleration भी पूस्ता ठीक है? तो दो question है फिलाल तो यहां से चलिए displacement निकाल लेते हैं ठीक है ना? displacement of the particle varies with time t करके हम लोग निकाल लेते हैं ठीक है तो वी को फिर से हम लोग क्या कर लेंगे बिटा? dx upon dt लेकिन चेकर क्या हो जाएगा है हाँ पे? अगर आप वी को dx upon dt करोगे तो वी बराबर फिर से dx upon dt ठीक है तो आपको क्या मिल जाएगा? वी बराबर कितना है? a root x बराबर dx upon dt ठीक है? अब यहां से a तो constant है ठीक है? sorry, alpha is something तो यह कोई number a is not expression ठीक है? यह alpha is some constant तो यहां से आपके पास क्या आजाएगा? alpha dt बराबर dx upon root x ठीक है? और इसको आप integrate करेंगे दोनों तरफ यहां integrate कर लो यहां integrate कर लो तो आपका 0 से t और आपका x is equal to 0 से x आप integrate करके अपना answer निकाल सकते है ठीक है ना? अब हमारे पास एक दूसरा तरीका क्या है बेटा? यहां पे trick क्या है? मैं कराओ trick क्या है उस चीज को समझो actually आपको थोड़ा सा इतना सबको knowledge है कि v square बराबर क्या होता है? u square प्लस 2 a x यह सबको मालू है ठीक है? और यहां पर अगर आप देखोगे तो यहां पे आपको v square बराबर क्या मिल रहा है? alpha square x यानि इसको आप क्या लिख सकते हो? v square बराबर 0 प्लस alpha square x तो अगर आप इस से compare करो तो u हो गया 0 और आपका जो 2 a है आपका 2 a बराबर कितना आगया? alpha square यानि कि जो acceleration है वो constant है alpha square by 2 acceleration is constant और जब acceleration constant होता है तो आप displacement क्या यूज कर सकते हो? ut plus half a t square कुकि u 0 है तो आपको सीधे-सीधे answer मिल जाएगा कि जो displacement या distance होगा that will be proportional to t square तो इससे क्या होगा? ये जो integration आपको करना था no doubt integration करके भी आप answer निकालोगे कि distance is proportional to t square बेट अगर आप यहाँ पर ध्यान दो तो यहाँ पर आप देखते ही पता कर सकते हो यहाँ पर आप देखते ही पता कर सकते हो कि answer कितना होना चाहिए था 2 square समझके बेटा? और अगर एक्सरेशन पूछा होता तो एक्सरेशन में भी आपको differentiation करने के जरूरत नहीं थी आपने एक्सरेशन भी से दे निकाल दिया alpha square upon 2 तो इस टेकनिक को हमेशा ध्यान रखना कि अगर कोई set equation match कर रही है तो वहाँ पर हमेशा आपका जो time है वो save हो जाएगा ठीक है ओके चलिए अगला question करें ध्यान रखना बिटा मेरी एक बात ध्यान से सुनों आपने क्या कह रहा हूँ यह बड़ा special statement दे रहा हूँ है ठीक है हमको differentiation और integration आना चाहिए हमको differentiation आना चाहिए बड़ अगर हम avoid कर सकें अगर हम avoid कर सकें question में तो बहुत अच्छा अब ही बात समझेंगे differentiation integration को सीखना जरूर है लेकिन अगर कोई question बिना differentiation integration के हो सकता है तो हमेशा बिना definition integration के करेंगे वहाँ पे ज़्यादा अपना ग्यान नहीं दिखाएंगे examination hall में अपनी knowledge नहीं दिखानी है कि मैं बहुत बड़ा scientist हूँ मैं ऐसे जानता हूँ मैं ये भी जानता हूँ examination hall में सिर्फ एक focus जैसे अरजुन और चुड़िया की आँख बस answer निकालना है अब answer निकालने के लिए चाहे method proper हो चाहे method improper हो अफसर improper methods को हम लोग cheat course या cheat method कह देते हैं examiner को धोका देने वाले methods लेकिन उससे कोई फरक नहीं करता विटा आपने सुना है ना जब war होते है तो everything is fair in war ठीक है ना अब आप कहांगे सार एक चीज़ और होती है everything is fair in war and love तो love को side कर दीजिए फिलाल हम जंग की बात करते हैं नहीं आजकल वैसे भी सब हमने देखा है नीट की तैयारी वाले है ना नीट की तैयारी वाले जितने बच्चे हैं सब आजकल जंग में ही लगे हुए है अब ये question देखो बता this is very special question ठीक है ये question भी काफी special है तो इसमें क्या है देखो इस बार आप दे रखा है relation between t and distance x is a ये a and b are constant और आपसे पूछ रहा है कि जो x relation है वो कितना होगा ठीक है तो normally हम क्या करेंगे कि अगर x as a function of time दे रखा है तो हम क्या करते हैं x को differentiate करके velocity निकाल लेंगे और velocity को differentiate करके x relation निकाल लेंगे ठीक है वेटर ये normal हम करते हैं ठीक लेकिन हम इसको x के form पे लाएं अगर हम अगर हम equation को x के term पे लाने की कोशिश करें तो ये हमारी एक quadratic equation बनेगी बेटर है कि नहीं ये बन जाए कि ax square plus bx minus t बराबर 0 इस तरह से और इस तरह का जो roots आएंगे उसका differentiation करना बहुत ही complicated process हो जाएगा that will be a complicated process for us ठीक है तो इस तरह के question में इस तरह के question में हमको क्या करना बेटरस को अब ज्यान से देखो हमारे पास क्या है हमारे पास है t equals to ax square plus bx ठीक है हम चुप चाप क्या करेंगे हम dt upon dx कर देंगे यानि की d upon dx और ax square plus dx यह असान है कर लोगे बिटा मैं कर दूँ a constant x square का differentiation 2x plus b यानि की dt upon dx कितना आ गया dt upon dx आ गया 2ax plus b ठीक है अब ध्यान दो dx upon dt क्या होता है velocity या speed क्या लो तो dt upon dx क्या होगा velocity का inverse ठीक है तो आप कह लिजिए this is 1 upon v आ गया आपका कितना 2ax plus b या v is equal to आ गया 2ax plus b की power minus 1 ठीक है अब हम से क्या पुछा है हम से पुछा है acceleration कि acceleration कितना होगा अब यहां पर बेटा जो lecture मैंने लिया था differentiation का second lecture लिया था जिसमें मैंने आपको क्या बताया था chain rule तो उसमें मैंने आपको एक चीज बताई थी कि acceleration dv by dt भी होता है और यह कब यूज करना होता है जब speed या velocity as a function of time दिया होगा बट अगर speed as a function of x दिया हो तो यह क्या हो जाता है v dv by dx और यह v dv by dx कैसे निकलता है यह v dv by dx chain rule के मदद से निकल जाता है आप कुछ नहीं करते हैं आप dv by dt को ही dx से multiply और dx से divide कर देते हैं यह dx से quantity क्या बन जाता है v और यह क्या जाता है v dv by dx तो यहाँ पर acceleration निकलने के लिए हम क्या करेंगे v dv by dx तो अब हमारा जो acceleration है हमारा acceleration हो जाएगा v v की जगा लिख लेते हैं 2ax plus b की power minus 1 और d upon dx of 2ax plus b b की power minus 1 अब इसके लिए फिर मैंने chain rule में क्या बताया था बेटा एक outside inside rule ना outside inside rule याद है अब पीछे का नहीं पढ़ेंगे बेटा तो फुरा सा दिक्कत हो जाएगी है कि ने तो इसमें आपको मैंने inside outside rule बताया था जिसमें आपको क्या करना है मान लीजिए ये सिर्फ x होता इसको मान लीजिए कि ये सिर्फ x होता तो इसको x मान के आप पहले differentiate करतें तो इसको तो ऐसे उतारते है 2ax plus b e power minus 1 अगर ये x की power minus 1 होता तो क्या हो जाता minus 1 x की power minus 2 और x की जगह क्या है 2ax plus b e power minus 2 और इसका काम हो गया अब अंदर आ जाओ तो अंदर आ जाओगे तो 2ax plus b का differentiation कितना हो जाएगा 2a तो खुल मिला के आपके पास क्या आ गया minus 2a 2ax plus b e power minus 3 और इसको आप क्या लिख सकते हो चाहो तो इसको आप लिख सकते हो minus 2a 2ax plus b e power minus 1 का q और ये क्या चीज निकाल लिए बिटा ये आपने निकाल लिए velocity देख रहो ना ये expression किसका था ये expression था velocity या speed का तो इसको आप लिख सकते हो minus 2a और इसकी जगा वी कर देंगे तो vq ठीक है तो आपका जो acceleration है आपका acceleration आगया minus 2a vq अब अपना question दे वापस चलते हैं ये है ठीक है तो आपके पास पहला option आपका आ रहा है minus 2a vq this is the correct answer ठीक है बिटा here ये clear है सबको ये फिर समझाना पढ़ेगा यहां से देख लेक हैं फिर से एक बार ये देखो ये है फूरा देखो ये फ़ड़ा बड़ा question है लेकिन ये बिटा आपके neat cbs cpmt में अल्रेड़ी आया हुआ है दिहां रखना अल्रेड़ी ये neat में पूछा हुआ question है और ये historical या classical question है classical मतलब जैसे ये दस सालों में दो या तीन बर आया हुआ question है ठीक है बिटा clear तो इसको ध्यान से देख लेए ना ये repeated questions के दो ना answer आप याद भी कर सकते हो कोई बुराई नहीं देखो डटने में या याद करने में कोई बुराई नहीं है अगर आपकी जो को समझते हैं तो जहाँ जहाँ पर important कोई चीजे आ रही है वहाँ वहाँ पर आप याद भी कर सकते हो ठीक है चल लिए अब अगला question लेते हैं बिटा ठीक है this one ठीक अब ये जो problem है no doubt ये 2D problem है आपको जोगे sir हमने तो अभी 2D नहीं पढ़ा कोई बात नहीं पढ़ेंगे ये तो बस आज application सीख रहे हैं कि बढ़ी differentiation का जो application है वो कहाँ कहाँ पर हम लोग कैसे कैसे ले सकते हैं तो कहीं कहीं पर थोड़ा सा आगे की चीज़ें भी आ जाती है तो कोई ऐसे बहुत बड़ी दिक्कर नहीं आपको समझना है कि अगर एक particle अगर एक particle इस तरह से move कर रहा है space में तो इसकी velocity का एक x component हो सकता है और एक y component हो सकता है और किसी भी time टे जो net velocity है उसका magnitude कितना हो जाएगा under root vx square plus vy square बस इतना सा मुझे चाहिए है ना कि मैं तुमसे पूछूँ ये vx है ये vy है है ना तो net velocity कितनी होगी तो इतना सब को पता है under root vx square plus vy square तो यहाँ पर देखो क्या करना है बेटा आपको x दे रखा है ठीके ना आपको x दे रखा है alpha t q इसको differentiate करके क्या निकाल लेंगे vx ठीके ना तो कितना हो जाएगा alpha 3 t square ठीके ना तो vx कितना आजाएगा alpha 3 t square और similarly y कितना दे रखा है बीटा t q तो vy कितना आजाएगा बीटा 3 t square ठीके ना और अब जब आप answer निकालेंगे तो v बराबर क्या कर लोगे vx square यानि कि 3 alpha t square का square plus 3 बीटा t square का square ठीके ना इस में से 3 t square बाहर निकाल लो अंदर क्या रह जाएगा alpha square plus beta square चुन लो कौन सा option इससे मैच कर रहा है जो option मैच कर रहा है उस पर गोला भर देंगे I think 3rd option इससे मैच कर रहा है तो 3rd option इस दे करेक्ट बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा वरी गोड अरून superman ने superman वाल अकांट कर रहा है सारण ठीक है ठीक ठीक 3rd question 3rd option है 5th का answer बहुत ठीक है clear बटा ठीक अच्छा कॉस्चिन इस यो है रिपीट हो जा रहे हमारे कॉस्चिन ठीक अब बहुत अच्छा अब बहुत अच्छा थोड़ा सा integration की प्रक्टिस कार ले ठीक नच्छा integration इस लेकर अच्छा अच्छा अच्छाइशन में नीट के बच्चे को उपनी दिक्कत नहीं आती है differentiation वो फिर भी किसी तरह से गिड़ते पड़ते कर लेता है हमेशा integration एक ऐसी चीज़ है जो ज़्यादा परेशान करती है तो उसको भी हम physics के example से समझते हैं हालां कि integration अभी हमने किये भी ऐसा नहीं है चलिए एक problem देखा हूं एक्जामपल बहुत अच्छा example यह भी five star rating का example this is example of five star five star का मतलब एको मेरे star समझना मतलब यह बहुत बार exam में पूछा गया है और आजकल तो क्या होगे ना बेटा कि आजकल तो सारा exam एक कर दिया बहले क्या होता था हम लोगों के time पे cbs cpmt अलग होता था बहु अलग cpmt अलग fmc अलग amu अलग aims अलग तो एक ही साल में एक बच्चा कम से कम 6-7 जिकमर अलग है ना तो एक ही साल में बच्चा कम से कम 6-7 forms भरके exam देता था ठीक है तो क्या होता था जब 6-7 जग exam देने जाता था तो यह question मिलने का chance बहुत हाई हो जाता था अगर एक साल नहीं तो दो या तीन साल रिपीट कब है तो आना ही आना होता था यानि कि 10-12 एक्जाम देने के बाद डिपरेंट डिपरेंट यह question किसे ने किसे एक्जाम में मिल जाता था अब क्या होगा क्योंकि है तो आपको 10 साल तक अगर आप दोगे पेपर जोखी नहीं किसी को करना है लेकिन अगर आप 10 साल तक का पेपर देख ठीक है ना और यह आपको देखिया वेलोसिटी वर्सिस एक्स का ग्राफ यह है वी नॉट ठीक है और यहाँ पर माल लेजिए यह टी नॉट यह 0 ठीक है तो अगर मैं आप से स्लोप पूछ हूँ स्लोप यानी कि dv by dx एना तो यह 10 ठीक है और तो यह आपका 10 ठीक हो जाए ठीक है अब देखर पूटा हमको क्या करना है जो लाइन की एक्क्वेशन होती है एक लाइन की एक्क्वेशन क्या होती है y एक्वास टो mx प्लस c ठीक है और सुपोस यह जो 10 ठीक है माली जे 10 ठीक हमको कुछ दे दिया है कि यह कुछ भी है सुपोस दिस इस 30 डीक है तो स्लोप यानी कि dv by dx तो आपका जो स्लोप है dv by dx वो कितना आपको दे दिया है 10 30 यानी कि 1 by root तो आपके जो एक्वेशन हो जाए कि y की जगव v 10 30 की जग़ा 1 upon root 3 यहां पर आपका क्या जाएगा x plus c c क्या होता है intercept यानी कि v naught तो यह आपकी क्या बन जाएगी equation line और क्योंकि line speed और x के बीच में है तो आपको v और x का relation यानी कि आपको v कैसे मिलवा है आप से पूछेगा acceleration x पर कैसे depend करेगा तो आपको मैंने बार बार बताया है कि acceleration अक्रेशन निकालने के लिए बेटा दो तरीके होते हैं थिक है ?ip अक्रेशन निकालने के दो तरीके होते हैं अगर V as a function आफ-time दिया है तो execution निकालो कैसे dVy dt करके और अगर v as a function of x दिया है तो x शेशन निकाल लो कैसे v d by dx करके और यहाँ पे कौन सा तरीका चलेगा यहाँ पे यह वाला तरीका काम आलगा ठीक है तो अगर हमको निकालना ही पड़ेगा तो हम क्या कर लेंगे a equals to v v की जगा क्या लेंगे 1 by root 3 x plus v naught और d upon dx of v, v कितना है 1 upon root 3 x plus v naught ठीक है तो यह expression आपका आजाएगा 1 upon root 3 x plus v naught into 1 upon root 3 ठीक है constant का differentiation कितना होता है 0 और x का differentiation 1 तो आपका जो acceleration है आपका acceleration हो जाएगा 1 by 3 x plus v naught by root 3 that means अगर आपसे कोई पूछे कि ax graph कैसा होगा तो ax graph भी straight line ही होगा बस दो changes आजाएगे क्या क्या changes आजाएगे एक तो जो intercept था जो intercept था वो v naught की जगा क्या हो जाएगा v naught by root 3 जो आपका theta था जो 30 degree of 10 आपका जो theta आता था वो कितना आता था 10 inverse 1 by root 3 वो जो slope है slope आपका change होके कितना हो जाएगा 1 by 3 यानि कि 10 theta आपका कितना हो जाएगा 1 by 3 और ax graph आपको इस तरह का मिल जाएगे यानि कि दोनों में कोई खास difference यहीं पर यह थोड़ा सा change आ सकता है question में क्या change कर सकते है question वाले देखो वो एक हल्का सा twist ला सकते है बेटा आपका graph इस तरह से दे सकते है suppose v naught और x naught यह हो गया v यह हो गया x अब आप देखो जो आपका slope है slope आपका x-axis से देखते है तो यह slope आपका negative है यानि कि slope आपका हो जाएगा कितना minus v naught upon x naught है ना है तो परकंडिक्लर परकंडिक्लर upon base बटाक को क्योंकि यह वाला angle देखना है और यहां से तो यह इतना आपको सब को पता होना चाहिए कि अगर आपकी line x-axis से 90 degree से कम बना रही है तो slope क्या होगा positive अगर 90 degree से ज़्यादा बना रही है तो slope क्या होगा negative उसको बार में detail में देखें अब यहां पर जब आप equation लिखोगे तो y equals to फिर से equation क्या होगी mx plus c slope की जगह क्या हो जाएगा minus v naught upon x naught into x plus intercepted से कितना है v और जब a निकालोगे तो a क्या होगा v dv by dx यानि की minus v naught upon x naught into x plus v naught और इसी को फिल से क्या करना है differentiate कर देना तो जब differentiate करेंगे तो जैसे वहाँ पर one by root पी आ गया था यहाँ पर क्या जाएगा minus v naught upon x naught अब क्या हो जाएगा जब आप इसको अंदर लाओगे तो a बराबर आ जाएगा v naught upon x naught square into x minus v naught square upon x naught यानि यहाँ पर slope हो जाएगा positive और intercept हो जाएगा negative तो जब आप से graph पूछेगा तो जब आप graph बनाएंगे तो आप एक ऐसी line खीज देंगे जिसका intercept हो जाएगा negative यानि की नीचे से और slope हो जाएगा positive तो इस बार यह graph हो जाएगा ध्यान रखेगा जब आपका यह graph था v x तो आपका ax graph कैसा आया था इस तरह का और जब आपका v x graph इस तरह का था तो आपका ax graph थी आया straight line ही था ठीक है की क्या है questions की अब मैं 50 सवाल नहीं लगाऊंगा बेटा मुझे बस एक चीज समझ में आ गई की examiner दो तरह के questions पूसता है एक questions मैं speed कितनी बार repeat करती है आज की class मैं speed as a function of time देगा speed as a function of x देगा या velocity कह लो जब velocity as a function of time देगा तो acceleration कैसे निकल जाएगा dv by dt से जब ये function x का दिया होगा तो कैसे निकलेगा v dv by dx मेरे खाल से एक चीज में 5-6 बार बीतर क्लास मैं बता चुका हूँ ठीक है ओके so सुपर्मेन high level integration क्या होता है बेटा है integration की तो कोई limited नहीं है high level integration का मतलब match की class थोड़े ना है high level integration करते चलेंगे धीरे धीरे जहां जहां पर आये का पहले basic basic करते चलना है तो उनको पता भी निशे high और low में कुछ नहीं होता है जैसे एक चीज आप समझो easy question, difficult question कुछ नहीं होता है अगर आप से question का solution निकलता जा रहा है तो question easy है nothing is like high level high level तो subjective हो गया हो सकता है high level ने ले लो हो या मेरा high level तुमारे ले लो हो है की नहीं तो high low कुछ नहीं होता जैसे आप खुद मुझे बताओ ना असान सवाल और मुश्किल सवाल क्या होता है जैसे हम लोगों के sir एक सवाल पूछा करते थे minor operation, major operation जैसे किसे का operation होना है तो आप किस operation को minor बोलोगे किस operation को major बोलोगे तो कोई कहता था कि sir जैसे heart का operation हो रहा है तो major operation है फिर मैंने का minor operation कौन सा है तो आपने का sir जैसे कोई cyst है कोई छोटा मुटा cyst निकाल रहा है तो वो minor है मैंने का ऐसे नहीं होता है तो हमारे सर क्या बोलते थे, हमारे सर कहते थे, देखो बेटा, अगर अपने उपर सुई भी लग रही है, अपने उपर सुई भी लग रही है, तो वो major चीज है, और दूसरे की अगर kidney भी निकल जाए, दूसरे का kidney transplant भी हो रहा है, दूसरे का heart transplant हो रहा है, कुछ भी हो रहा है दूसरे पर जो भी operation हो रहा, minor है, मतलब minor, major, easy, difficult, यह सब चीज़े क्या होती है, subjective होती है, तो इसी तरह से मुश्किल सवाल क्या होता, जो नहीं लगा, वो मुश्किल है, जो लग गया, वो असान है, तो अगर एक के लिए जो असान है, और दूसरे के लिए जिससे नहीं लग रहा हो, क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा, है की नहीं, ठीक, अब, तो यहां तक हमने देख लिया, कि यह आपका a versus, कैसे आपको velocity के term पे, अगर x यह टी पे दिया, तो कैसे आप x शेश में कालेंगे, ठीक ना, अब देखो, दूसरा integration का use कहां पर होता है, जहां प changes को हमको sum up करना होगा, वहां पर integration का सबसे अच्छा रूल आएगा, जैसे, फिर से, for example, यह एक spring है, ठीक है, जब हम spring को pull करेंगे, यह माली यह किसी ने f4 से खींचा, और जो spring है, उसकी length, change होकर, extension कितना हो गया, x, तो जब हम spring को pull करते हैं, तो spring के अंदर एक force develop हो जाता है, spring force, जो की कहलाता है क्या, restoring force, restoring force, और यह restoring force कितना होता है, k times x, यानि कि यह x के proportion होगा, ठीक है, अब इसका मतलब यह हुआ, कि जब यह spring है, अभी extend हुआ, x से, फिर यह, और extend हो गया, कितने से, x dash से, फिर यह, और extend हो गया, कितने से, x double dash से, तो इसका मतलब, जो spring force होगा, क्या वो constant होगा, नहीं, इस वक्त, spring force कितना लग रहा होगा, kx, इस वक्त, spring force कितना लग रहा होगा, kx dash, इस वक्त, spring force कितना लग रहा होगा, kx, double dash, यानि कि, जो spring force है, वो, कैसा होता है, वो variable होता है, वो vary करता रहता है, इसके साथ, x के साथ, ठीक है, अब, हमको अगर एक expression दे दिया जाए, कि work done क्या होता है, f dot, ds, या dx, कुछ भी कह लीजे, अभी मैं इस पे नहीं जा रहा ह कि work done क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है, बस मेरे को सिर्फ एक expression दे दिया, कि work done होता है, f dot ds, यानि कि, f ds, cos theta, जहांपे theta angle होगा, किसके बीच का, force and dx के बीच का, force and dx के बीच का, और हमसे बोला, कि वहीं किसी spring को, एक spring को, जबकि वो, x initial खिचा हुआ था, वहां से, x final तक खिचने में, what is the work done by spring force, ये निकालो, what is the work done by spring force, ये निकालो, ठीक है न, तो अब, यहां पर हम ऐसी problems में क्या करते हैं, बिटा, कि हम एक general किसी भी point पर आ जाते हैं, और हम कहते हैं, मान लीजिए, हमारा जो spring है, इस वक्त कितना खिचा हुआ है, x, तो इस वक्त, जो spring force लगेगा, वो अंदर की ओर, यानि कि towards left, कितना लग जायेगा, kx, और मान लीजिए, यहां से, हम इसको थोड़ा सा, खिच ले जाते हैं, कितना dx, तो सबसे पहले बात हो, थीटा कितना हो गया, थीटा हो गया, 180 डिग्री, तो अगर आप work done निकालेंगे, तो work done होता है, f, ds, cos theta, जो की हो जायेगा, f, dx, cos 180, cos 180, minus 1, तो minus बाहर कर लो, और f हो गया, kx, dx, ठीक है, और limit कहाँ से, कहाँ जायेगी, x initial से, x final, तो work done by spring, अगर हम निकालेंगे, तो minus बाहर कर लो, k constant है, x dx, x square upon 2, और limit, x initial से, x final, तो minus half k x final square, minus x initial square, तो this is the work done by spring, अगर आप एक spring को, x initial से, x final तक खींचते हैं, तो this is minus half k x final square, minus x initial square, ठीक हो गया, और अगर हम spring को खींच देते, कहाँ से, this is one expression, बाद में इसको याद कर लेंगे, ठीक है ना, जब work energy chapter पढ़ेंगे, तो इसको हम लोग याद कर लेंगे, तो यह हमारा क्या बन जाएगा, then, जिस जिस चीज़ को हम याद करते चलेंगे, मतलब जिस भी problem के solution को हम याद करते चलेंगे, तो हमारा क्या बनता चलेगा, ठीक है, अब यहाँ पे special case क्या हो जाएगा, अगर हमारा x initial 0 हो, यानि की, spring को आप x is equal to 0 से pull कर रहे हैं, और pull करके, x final को कहां तक ले जाते हैं, x तर, तो x initial को 0 pull कर दीजे, उस case में spring का work done कितना हो जाएगा, minus half kx square, जिखान रखेगा, यह formula भी use कर सकते हैं, बट हमेशा formula का application याद रखेगा, यह formula का भी use करना है, जब x initial 0 है, तो बेटर यह है कि हमेशा work done को x spring काम यह formula याद कर लें, तो इस तरह से बेटा क्या होगा, कि जो integration वाला जो part है, आपको हर chapter में use पढ़ेगा, चाहे वो work energy chapter हो, चाहे वो thermodynamics हो, कहीं पर भी हो, अब integration, no doubt, कुछ simple integration होंगे, कभी-कभी क्या होगा, जब आप SHM जैसा topic पढ़ेंगे, तो SHM में क्या होने लगेगा, कि आपके पास, suppose इस तरह की equation आ जाए, V equals to A sin omega t type का, ठीक है न, और यहाँ पे अगर आपको kinetic energy निकालने को बोले, तो kinetic energy, suppose half M भी square होती है, तो आपके पास क्या हो जाएगा, half M A square sin square omega t, ठीक है न, अब यहाँ पे अगर आपसे average पूछेगा, कुछ भी पूछेगा, suppose यह function को अगर आपको integrate करना पड़े, यानि कि अगर हमको sin square omega t dt को integrate करना पड़े, तो कैसे करेंगे, ठीक है न, इस पे question mark है, ठीक है न, हमारे पास दो functions आ जाएए, suppose हमारे पास sin x, cos x आ जाए, ठीक है न, sin x, cos x, bx, तो कैसे करें, तो integration no doubt, यह complete नहीं हुआ है, बट अभी कम से कम हमने यह कह सकते हैं, कि हमने जो building blocks होता है बेका, ठीक है न, building blocks माने, कि कि किसी भी building को खड़े करने में, जैसे a, b, c, d होती है, कम से कम हमने a, b, c, d सीख ली, हमने सीख लिया कि अच्छा भई, यह symbol भी होता है, तो धीरे धीरे करके क्या होगा, slowly, slowly, हम लोग अपनी जो vocabulary है, हम अपनी vocab को increase कर सकते हैं, बट, एक दिन में नहीं होगा, यह जो practice है, यह चलती रहेगी, and this practice should be daily, ध्यान रखना बेटा, learning, learning, और आपका जो eating habits हैं, ठीक है न, या digestion जो भी कहलो, वो एक जैसा चलता है, ठीक है, जैसे मान लिजे, आप सुभा नाष्टे में दो पराठा खाते हैं, ठीक है, अब आप यह सोचें, कि हम दस दिन तर कुछ नहीं खाएं, और 11th day पर, सीधे 2 into 10, यानि कि 20 पराठा खा लें, ठीक है, तो क्या यह possible होगा, क्या यह feasible है, नहीं, ठीक है, तो आप जो खाएंगे, वो सबसे अच्छा आपके बॉड़ी में कब लगेगा, जब आप daily interval के साथ नियम से खाएंगे, उसी तरह से अगर आप यह सोचो, कि मैं 10 दिन तक कुछ ना पढ़ूं, जैसे कुछ लोग सोचते हैं, कि हम 5 दिन नहीं पढ़ेंगे, फिर संडे के दिन हम 10 घंटा पढ़ाई करके एक साथ कवर कर लेंगे, ठीक है, तो यह possible नहीं होता है, अगर आप चाहते हैं, कि आपका अच्छा performance है, अगर आप चाहते हैं बेटा, कि आपका NEET 2021 में एक अच्छा performance है, देखो, मैं फिर कह रहा हूँ, कि मेरा पढ़ाना इस बात की गारंटी नहीं है, कि मैं आपका सेलेक्शन करा दूना, आपका मैजिशियन, ठीक है, अगर किसी को भी यह लगता है, कि यह कोर्स जाइन करती है, कोई दुनिया की कोई कोचिंग नहीं है बेटा, जो गारंटी से कैसे कि कि आपका सेलेक्शन हो जाएगा, लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ, अगर आप फॉलो करेंगे मेरी बात को, अगर आप अपना डेली रूटीन मैनेज करेंगे, अगर आपका टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा होगा, अगर आप अपनी एफिशेंसी बढ़ाने पर ध्यान देंगे, ठीक है, एफिशेंसी कैसे बढ़ेगी, इसमें मैं आपकी हल्प कर सकता हूँ, ठीक है ना, टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, इसमें मैं मैं आपकी हल्प कर सकता हूँ, डेली रूटीन आप खुद से करेंगे फॉलो करने वाला काम आपको खुद से करना है इसके बाद अगर आप एक बैलेंस बना कर चलें बैलेंस तीनों सब्जेक्ट में कि डेली कुछ-कुछ physics भी कवर हो रहा है कुछ-कुछ chemistry भी, कुछ-कुछ bio भी प्लस जितना आप theory पढ़ रहे हैं और theory और application यानि कि problem solving में अगर आप balance बना कर चल रहे हैं तो बेटा मैं कह सकता हूँ कि आपके selection का जो percentage है वो काफी उपर जा सकता है